कल से फाइब मिनट लेडी चालू करेंगे जैसे करते हैं परस्डे है ना इसलिए आगे हमें टाइम से पहले है लाइब वाले तो कहीं लोग सोच रहोंगे कि अभी तो पांच मिनट बादी सब होगा आ रहोंगे कुछ लोग अचाय काफी पीर रहोंगे कि अद्यमेकोड़े क्लियर है कि इनक अज लिए लेकोड़त है किस के लिचेव भुआ हमेर के सब कुछ क्लियर है करता हुए कि अग से लाइव हूं कि नि यह ज़िए यूटुब नाइन के लिए Norway क्ला से उनलेन उनकी लाइव और मेरे जएर्य वेवेरेट मेरे बैठे भी आप सामने तो फेवरेट बोल दिया तो तीने जगा उसे लाइव हूं हूँ अ इसा ना हो तो न्यू कॉफी रखिएगा और इस कॉफी को आप सिर्फ गेट के पॉइंट ऑपी से बस सुचेगा मैं ट्राइब करूंगा कि इस कॉफी में वह सब कुछ हो जो आप अपने पोर में काम करने जाओ तो भी वहां पर आपको काम आए मत्तलि कॉफी को आप लंबे मैं इलेक्टिकल का टीचर तो नहीं हूँ इसलिए मेरे सोचने का नजरिया जो है वो एक इलेक्टिकल के टीचर समान नहीं होगा मेरे पढ़ाने का तरीका भी इलेक्टिकल स्टुएंट के समान नहीं होगा तो मेरा जो तरीका होगा वो डिफरेंट होगा नेटवर्क जैस कुछ होगी वो एक थर्ड पर्सन समान होगी जो दूर से देखता है चीजों को और समझने की कोशिस करता है तो जो चीजे मैं अंडरस्टेंड करता हूं वही चीजे उस वे में आपको प्रोवाइड करूंगे कि जल्राइबन रносक यह? कि जल्यों रही बन करें है? छैक करें से कि एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको सब्जेक्ट टफ नहीं लगे लगता है तो आपको लगने के सवाल पैदा नहीं होते हैं वर आई होब आपको मसीन या पावर सिस्टम दोनों से ज्यादा अच्छा लगे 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 और मैं यही सोचके बढ़ा रहा हूं कि यह पाउल तानिस में लाजबा पढ़ा तो यही सोचके बढ़ा रहा हूं तो आराम से इंज्वाइब करते हूं पढ़ाओं जैसे तुम्हें करता हैं आप करें ना करें तो मैं जो आर्डरिंग होगा वो भी थोड़ा डिफरेंट टाइब का होगा और इंज्वाइब का स्टाइल भी अला होगा मतार ओवर वाल यह सब कुछ डिफरेंट होने वाला है इस सब्जेक्ट में जो आप सोच रहोंगे वैसा नहीं पढ़ाऊंगा तो पावर एलेक्ट्वानिक्स जैसे हम जब स्टार्ट करते पावल टाइंस तो इंपोर्टन चीज के लिए रहना था किसी बी सब्जेक्ट का मेनिंग बहुत इंपोर्टन एक दम बात करें तो जब हम किसी सिस्टम की बात करते हैं एक ओपन सिस्टम है यह आप एक इंपूट दी है और यह आपको आउटपूट मिले आउटपूट इस बात पर बेस करता है कि आपकी पास इंपूट जो है वो कहां से पास हो रहा है कि आप बोल सकते हो कि जो सिस्टम वो एक कनवर्टर यह ए वो कनवर्टर है लाइक कि अगर मैंको अगर मेरे रिक्वाइर्मेंट है कि मेंको टिफ्रेंसिटर आप इंपूट चाहिए तो मैं एक इफ्रेंसिटर से पास करूँगा तो मेरा जो system को जो output होगा, वो dy dt xt हो, यह, इसका तब यह converter हो गया आपके पास, एक x of t से आपके पास y of t में convert हो गया, और जो converter हो डिफ्रेंसेटर, तो behavior change होगे, जो input आप दिये, उसका behavior change होगे, आप डिफ्रेंसेटर से pass किया, with output, derivative of input, अगर आप एक system से pass करें, signal system में आप बेसिक system बनाते हैं, एक LTI system से pass जब करते हो, x of t को, तो y of t जो रहता है, वो x of t convolution with h of t होते हैं, यह उताब क्या से एक LTI system में जब आप discuss करते हैं, या फिर मैं एक indicator से pass कर दिया, एक input को, तो इस आप converter होए, जो output में आपके पास, depend करता है, कि input क्या है, और हमारा system क्या है, तो integration of x of t, तो इस आप basic converter आपके पास जो system में आप deal करते हैं, अब यह देख रहा होगा आपके पास की जो basic system में, इसमें कुछ भी नहीं, आप input दे रहे हैं, और output में आपको result मिल जा रहे हैं, इसी system को, एक basic system है, इसी system को जब आप advancement form की जब बात करते थे, तो हम next परते थे, control system, और control system में close system होता था, बाकी उपर के जित्ते भी system मने हुए है, वो साब एक open system मने हुए, control system को जब block diagram मनाते थे, तो हम बोलते थे थे, आपके पास एक basic step, negative feedback system, फिर जब हम, एक open system से compare करते थे, तो हम बोलते थे, कि एक close system, एक control output होगा, आपके पास यहाँ पर एक reference input होगा, या आपके पास measuring device या sensors लगे हुए, तो control system जो होता था, एक open system से, उसके बहुत सारे advantages होते थे, ज़्यादा reliable, cost ज़्यादा होगी, लेकिन cost ज़्यादा होने के साथ-साथ reliability होगी, उसके stability ज़्यादा होगी, accuracy ज़्यादा होगी, हम error की बात करते थे, और control system में हमें control system की बात करते थे, signal system में तो कभी आप control system की बात किये नहीं, वैसे हमारे पास जब हम in general जे सब converter की बात जब करी रहे, हम बोलते हैं कि पावर लिटानिस का भी block diagram जो सबसे simplest block diagram हो सबता है कि यह पावर लिटानिस लिखे हैं और यहाँ पर लिखे कि यह एक load है, और यहाँ पर आपके पास यह लिखे source, यह input power, और यह आपके पास output power, अगर सबसे simplest figure की बात करें, इसके simplest figure नहीं हो सबता है, पावर लिटानिस का, एक source बना, that means the input, और एक load बना जी, that means the output, अपावर लिटानिस की 10 book open करोगे, 10 block diagram में बात करने का तरीका अंदाज जोगा अलागला होगा, even different google PDF में different books open करोगे, तो सब का conclusion एक ही बात है, लेकिन सब के बोलने का तरीका, दिखाने का तरीका सब different होगा, आपके पास एक input, एक output, input that means the source, and output that means the load, और वीच में आपके पास एक convert अलगा जिसका पावर लिटानिस बोलने, ब्लॉक डियाग्राम अपावल टानिस, जैसे system का ब्लॉक डियाग्राम बोले तो बना हुआ, उसे का advancement बनाया तो नीचे वाला एक control system बना दिए, अगर मैं को simplest definition बोल बहुत है, अगर आप आप आवल टानिस के अगर आप बात करो न, तो आप 10 book open कर लो, दसो के statement अलग style में होंगे, मतलब सबका एक ही है, जिसको बहुत आता होगा उसको पता है कि दसो में एकी बात है, सकता है कि आप आप कर दो, सबसे simplest पिगर बनाता तो, सबसे simplest फिगर बनाया है, सबसे simplest definition लिकने था है, तो नकर आप सकता हुँ कि, पावल टानिस के definition एक लिख लेता है आपाँ. पावर एलेक्टॉनिक्स, पावल ड्हेलूर्टोनिक्स, इस ये Turning Nich Denise zircrcricularch, Power Electronics is an electronic circuitry which takes power from source and deliver it to load. Power Electronics is an electronic circuitry which takes power from source and deliver it to load. एसे आसान कुछ नियोसतर. हम बोलें कि Power Electronics is an electronic circuitry which takes power from source that means the input and deliver it to load. तो हम लोड में आपकी पास transfer कर रहें. क्यों जरुत पड़ी कि आपकी पास हम source से पावर ले और फिर लोड में transfer कर रहें और converter के नीट के उपड़ी यह सब बाते हम कर दे वाले. तो सबसे पहले तो में एक block diagram मना है, जिससे system का block diagram होता है, एक input होता है, एक output होता है, output यहाँ पर load होगा हमार. और यहाँ पर input की जो बात कर रहे हो, source हो supply होगा. और भी definitions ना कर में कोई लिखना है, बहुँ सरे लागल लोग define करते हैं, तो और भी define कर सकता है, आपकी बास, paragraph change कर रहे हो, next में लिखना है मोग. power electronics may be defined, power electronics may be defined, the application of electronics, power electronics may be defined, the application of electronics. in bracket solid state devices all tonics may be defined the application of electronics the application of electronics in bracket solid state devices solid state devices bracket close for control for control and convert for control and convert the electric power for control and convert the electric power for control and convert the electric power अब कि आपके पास power tonics की term logic अगर बात करें तो आपके पास जो term दिखता आपके पास दिखता दो ही term power भी आप समझते हो और electronics भी आप समझते हो जैसे अगर मैं बोल रहा हूं कि देखो power tonics लिखा हुगा तो देखने से लगता है कि यह two terms का combination है एक आपके पास दिखता है कि यह power यहाँ पर power का क्या मिनिंग है यह बहुत important है और electronics का क्या मिनिंग है यह बहुत important तो combination of two words electronics बोलने का मतलब यह आपके पास solid state devices यह जो हम यूज करने वाले जैसे कर मैं बात करूँ जो हम इन जर्नल जानते हैं unlock circuit पढ़के आ रहे हैं तो diode है जाए फिर ट्रांजिस्टर जो हम यूज करेंगे यहां पर जाए फिर मॉस्पेट या फिर आई जी बीटी ओ जीटी ओ और भी चीजे बहुत सरी चीजे और आगी continue की जासे तिए ट्राइक है ठीके इट्स ओके एक है पावर की बाट करते हैं कोई जगह नहीज में पावर की बात करते हैं कarnaर्ट करते हैं पावर का कंवर्जन और एक हुताब के पस controlling of power तो power control यह power conversion, power control और electronics फुरते पहले आप एक definition लिखे है यह मुहम्मन राशित की एक बूक है एक राशित की जो बूक होती बड़ी famous आपकी बूक है उसमें उससे यह definition लिए है जो second definition भी आप नूट किये कि all times may be defined as the application of solid state devices that means the electronics for control and conversion of electric power तो हम इसका use करते हैं आपकी पास electronics का इसमें electronics का मतलब है solid state devices different आपकी पास devices यूश करेंगे इसको ऐसे switches के समाने यूश करेंगे क्यों switches के समाने यूश करेंगे हर एक चीज का reason होगा इसे कोई भी चीज नहीं होगी इसको इसको हम यूश करेंगे इसका use कहां पर करेंगे power को control करने के लिए और power की convergence के लिए तो power का convergence के साथ power की controlling भी बहुत important actually power times का नाम अगर power control electronics होता तो और भी powerful लगता लेकिन दोई का combination है तो यहां पर तीन टम्स actually नोट टू टम्स power के अंदर दो चीज़े power का control है और power का आपके पास convergence वो electronics हम यूज़ करेंगे तो यहाँ पर electronics का मतलब है जो भी हम devices यूज़ करने वाले है variety of devices यूज़ करने वाले है तो total आपके पास three terms हो गया power का conversion power का control और आपके पास यह कभी-कभी ब्लॉग डाइगराम जो होता है आपके पासे सभी बना रहते हैं यह पावर प्रोसेसर बनाया है यह सप्लाई है है थोड़े जब फीकर बनाया था तो में इतना ही बनाया तो कि सप्लाई से लोड यह आपके पास कंट्रोल अंग यह वैसे हैं आपके पास जैसे की एक बेसिक से मैं एड्वांस्मेंट एक सिस्टम किया था अब यह आपके पास यह बना दी यहां से आउट-Pew ब्लॉग ड्याग्राम आप पावर विल्क्राणिक सिस्टम है यह तो हमार मांट में चीजे कलियर है ना ची आपके पस क्यों कर रहे हो तो बात करेंगे बट पावल टाइंस के अंदर में जो चीजे देखने से दो वर्ड है यह आपकी पास से एलेक्टॉनिक्स तो हम यूश करने वाले एलेक्टॉनिक्स को यहाँ पें इलेक्टॉनिक्स का मतलब है किपड़ डवाइसे कि कुझ हम डिवाइसे यूश करें तो एक ब्लॉग डियागरम बना दिये पौल्टाइंस सिस्टम को जैको तो चाहिए अट पेसिक नॉट कर लिए अगर सप्लाई ये सोस जो भी आपको बना ये अब होता क्या आपके पास कि जेब हम सप्लाई की बात करते हैं खैकं cheese जो सप्लाई में हमके पास aco dc ये और लोड की requirement जो है ये लोड की requirement की बात कर रहे हैं हम लोग और available supply की बात कर रहे हैं available source और available supply इन जनरल यह जानते हैं आपके पर जब हम एक इसी की बात कर रहें तो है सिंगल फेस और थ्री फेस कि सिंगल फेस में 2 30 50 फिफ्टी वड्स आप लिखते हैं यह वैरेस्टन रहता है टूटी से टूटी वोल्ट हो यह 440 वोल्ट और 50 एर्ट्स बाकि फ्रिक्वेंसी आप 50 एर्ट्स ले सकते हो अलग अलग कंट्रीज की बात की जाए तो और यहां पर जो डीसी आपके पास यह डीसी बैटरीज है यह और भी पल्स आपके पास सिंग्नल्स होते हैं वह भी अब यह पर फोकस कर तो आपके पास जो एवलेबल जो सप्लाई और डीसी बैटरीज से आपके पास और जानते हो कि सिंगल फेस या थ्री फेस लिए आँ इस लिए वगर मैं लोड के रिक्वार्मेंट की बात करूं कि हमापास क्या-क्या लोड होते हैं तो आप लोड भी वैसे जिसे सप्लाई के फार में है वैसे आप लोड बोल सकते हो अगर आपके पास एक डीसी लोड और एसी लोड लिगा यह एसे लोड जो एसी से अणिक्ट होंगे जो लोड ड्डीसी पे बेज्ड होंगे जो ड्सी पेवक करेंगे वो डीसी लोड ओगा जो भी ऐसी ऑपरेटर जो आपकी पास एक्वार्म इसे लोड क्या बात करें जिसे अटेज ए उन्भा यह लोड आपकी पास या लाइटनिंग है डायव अचीफ़ इंडेक्शन मसीन है यह माइक्रोवेव ओवन बोल सकते हूं डीसी लोड तो हर जगा आपके पास यूश्च करते हो आप मोबाइल बैटरी से यह लैप्टॉप बैटरी से अब आपके पास यह लोड की रिक्वार्मेट अब हमको यह दिखना इंपॉर्टेंट है कि पाल्टानी सिस्टम जो है लगा हुआ है अब आपके पास यह लोड की रिक्वार्मेट सबसे यह लोड की अगर में बात करूं तो सबसे यह लोड करते आप जो डेली डेली लाइफ में जुश करते जिसके बिना आप नहीं रह सकते हो आपके पास मोबाइल फोन को चार्ज करते हैं तो डेली रूटीन का का में उसके बिना तो होता है नहीं ऐसा कोई नहीं होता हो जो साथ दिन में एक बार मोबाइल चार्ज करते होंगे एक दिन अगर लाइट ना और घर पर आफ और मोबाइल फोन अब चार्ज ना हो तो उसकी बात वेक्ति इरिटेट होने लग जाता है पता है किसे लड़ाई कर बैठें तो हमारे जिंदगी का बहुती इंपॉर्टेंट पार्ट है एक्चुली क्या मोबाइल फोन पुरे चार्ज पूल चार्ज और कई बार तो लोग को बाकी चीजों में हैपी नहीं होते लेकिन अपने मोबाइल में एक बार हंड्रेट परसंट देखके स्माइल कर देते हैं अब होता कि आपके पास की क्यों हमको कィ नियरत जैसे पार्ट 10 सिस्टम लिखा आपकी पास ओ यह यहां पर आपके पास एक AC grid से connect कर दे रहा हूँ 230 volt 50 hertz और यह आपके पास load है उसमें जो बैटरी लगी है mobile phone के अंदर में इसको mobile phone ही लिए देता है अच्छली जिसमें बैटरी लगी है वो load है और यह आपके पास charger यह charger जो charger हैब के पास Converter और यही पाउल टानिक्स है यह पाउल टानिक्स सिस्टम बोलब वर बात पाउल टानिक्स सिस्टम यह पाउल आप डेली डूटीन लाइफ में आप चार्ज करते हो लेकिन आप उस charger को कितने बार अच्छे ध्यान से देखे उसके स्टेशिपिकेशन को कितने ध्यांग से देखिया है ऐसे कितने लोगे जो अपने मुबाइल द्ट्ट के चार्जर कुपी डेली यूष करते हैς जाए है जाएब एफबल द्ट्ट से नहीं पास उसमें जो output हो कितना लिखा रहता है कितने बार आप अपने charger को या फिर जब भी आप mobile phone change किये हो जब भी आप charger change किये हो उस charger को फिर से चेक कियो कि उसके specification में क्या changes आया या फिर आज से तीन साल पहले जो आप charger यूश करते थे और आज जो charger यूश कर रहे इसकी specification में क्या difference हाया कितने लोग जब भी चार्ज करते तो इस चीज को देखे है जिसके पास भी charger है वो अपने इस चीज को बड़े धियान से देखे है इसमें कितने लोग ऐसे जो आपने charger को इतने दियान से देखे और electrical instrument है तो उसको पता ही होना चाहिए कि चार्जर यूश कर रहा है तो उसको clear है ना चाहिए कितने लोग इसमें क्या है मैं थोड़े बोलूँगा कि आप भी charger को charger फोड़े लेक्या हुआ है कि धीरे धीरे लोग ऐसा करना चालू कि कहीं तो देखे वाइट कलर का था तो अगर आप देखोगे ना तो मैं यह मेरे पास रखा हुआ है तो इसमें देख रहा था कि एक तो यह सैमसंग का है इंडिया मैट जो है मैट बाइंडिया है और इसमें जो इन्पूट है आपके पास वह हंडेट से टू पूटी वोल्ट है कि आपके आसे से इसे गरीट पर आप इसको यूज कर सकते हो चाहिए इंडिया हो चाहिए क्यों कैसा नहीं कि आप जो कंट्री चेंज करते हो तो फिर आपको महां पर जाके एक नया चार्जर खरीदना पड़ते है कि 1.5 एंपियर लिखा और जो इसका आउटपुट है वह 9 वोल्ट और 1.57 एंपियर से 5 वोल्ट टू एंपियर तक लिखा हुगा है यह आपके पास आउटपुट है और यह मैड इन इंडिया है यह एपल का जो है इतना इस ताइप से लिखा हुआ आपके पास की ऐसा अगर मैं देखूं तो उतना दिखें ना है एक दाम पास से देखूंगा तब दिखेगा तो लगबग 200 से लेके 240 वोल्ट तक आपके पास एसी का वेरिस्टेंस से 50-60 यह से कॉमन है कि हर जगा आपके पास इसको यूश किया जा सकते है और आउटपुट जो है 5 वोल्ट 3 एंपियर और 9 वोल्ट 2 एंपियर आपके पास यह दिया हुए और यह जो है वह मैड इन च कि अब मैं जयाता इसलिए युश करना थे आपके पास की देखो अगर मैं एक मोबाइल फोन को जगर में चार्ज कर रहा हूं तो एसी ग्रीड आपके पास डिया और चारजर आपके पास चारज़र आपके पास जो है वो चारजर से हम क्योंटिकर हुए क्या करता है अगर सब्सक्राइब करें और हम जब पढ़ेंगे पूरा सिस्टम पढ़ेंगे इंट्रक्षन किया जाए तो पांची मिनट का है कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले उसी फाइब सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद जो होगा एक चौपर होगा एक इनवर्टर होगा तीन चैप्टर में 95 से 98 पर्सेंट खतम होगे तो तीनी चीज़ है बस आपको जो पढ़ने और एक दो परसेंट में साइक्लो कनवर्टर के बारे में तो वह एसा गेट में रहता नहीं औ चैप च्राइब करते हो तो आप पुति हाराम से बात करते हों कि S2 डीजी कंवर्टर यह एक करक्क्रिफायर है कि यह हम एक और यह आपके पास डीजी में रेक्टिफार जब हम पड़ेंगे तो कभी असा नहीं होगा कि आप एक अ इन्पूर्ट दिये हैं यह प्श यह प् आउट्पूट का मतलब होता है जैसे अगर मैं फुल्वर एक्टिफायर अगर बात करूं तो ऐसा बनता है ठीक है अभी तुम्हें पढ़ाने रहा हम सब इंट्रक्शन स्टार्ट किये यह आउट्पूट आपके इसमें इसमें दोनें लेकिन मोबाइल फोन को जो चार्जर सब्सक्राइब तो आप कभी चार्जर जो सब्सक्राइब सेखेंगे तो आप कबधी चार्जर जो आप चैंज करते So prender कर डियो जैसे आप वाल चोई बढ़ा होता है गोई कि ने को भी आता हो हुगा जबrig आप कोई ले तो पूंद लेते हो तो चारज को आटा है मैं बोर नोब पुराने चारज का क्या करते आँ पुराना चार्जर उसका क्या करते हो इलेक्टेकल इस्ट्ट्वेंट होना और गेसे ऊप्षेमन बखेंग करते हो दों पूरा के kya करते हो पुराना चार्ज हो जाते हैं तो कहिं की क्ए उसको और यह क्care होगा करते हैं बहुत सरे हमारें पार फोन तो पढ़े रहे तो यह जो लगा होता आपके पास यह इसी ग्रिट से connected है और जो हम पढ़ने जाते रैक्टिफायर तो जो रैक्टिफायर जो हम पढ़ेंगे आपके पास की चाहिए आपके पास यह स्रीप AC to DC converter है इसमें क्या होता आपके पास इसमें सब कुछ लगा वह इसके अंदर अगा आप देखोगे न तो इसके अंदर पूरी circuitry लगी होती है इसमें पूरी circuitry लगी हुई है कि आपके पास जब आप AC दिये इसमें transformer भी लगा हुआ है यह regulator circuitry भी है यहाँ पर filter circuitry भी कैपिस्टर लगे भी आपके पास दिख रहे है इसका मतलब यह हुआ कि जो हम actual circuitry पढ़ते है इसमें rectifier के मिलेगा जो रिजल्ट है वो constant DC मिलेगा जो हम पढ़ेंगे उससे constant DC नहीं मिलेगा अगर पढ़ने वाइस अगर हम बात करेंगे आपके पास तो फिर बहुत ही गजब का चीज़े पता होना चीए फिर आपको एनलोग इलेक्ट्रानिस भी पढ़ाया हूं मैं तो पढ़े हो कि जब आप कोर पढ़ना चालू करोगे तो knowledge होगा बहुत ही important है कि आप जितना पढ़ते उसको कितने अच्छे तरीके से यूश कर पाते हो अभी तो ठीक है हमको mathematics पढ़ना हमको बड़े बड़े अच्छे question आएंगे हमको अच्छे question को solve करना होगा power factor की बात करेंगे power deliver की बात करेंगे बहुत सारी बाते होगी ठीक है तो मैं बुल रहा हूं कि आप कभी भी ऐसा होना क्या चीए था कि आप एक electrical instrument हो तो जब भी आप चारजर चेंज कियो हो उस चारजर में सबसे पहले तो बहुत ही कम लोगी कि अपना specification देखे आप कभी भी हैना power bank अगर आप य अते देर का आपकी पास इसमें capacity है उते देर के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं तो power bank का भी आपको advantage पता होना चीए डिस advantage पता होना चीए बट अगर मैं को हमेशा convert करना है आपकी पास ACC DC तो एक charger चारजर चाहिए आपको तो मैं पूरा हूँ कैसे electrical instrument आपको जरू इसको break क करके तो देखना ही चीज़ है कि इसके अंदर में क्या क्या लगा हूँ आपके पास जिसको आप daily routine life में यूश करते हो फिर आपको लगता होगा कि यह मेरा काम थोड़ी तो lab assistant का साम है नहीं तो आप उस तरीके से चीज़ों को नहीं देखते हो लेकिन एक electrical instrument को तरीके से च प्रोग्रामिंग करें को पताएगा क्या कर रहे करके समयते मैं क्या बोल रहा हूं यह तो सीवापी का काम है ना इसलिए आपके बीना दुनिया चल नहीं सकती है बस हमको पता हो फिर लोग सूचते कि मैं electrical लेलिया मेरा क्या होगा आपके बीना होई नहीं रहा सब कुछ चब को समझा रहा है क्या बोल रहा हूँ तो अभी आप देखता होंगे कि heavy duty आपके पास charger वगेरा heavy aluminum charger आ Wilson अगर हमें थोड़ी सी हिस्त्री की बात करता हूं कि जो revolution है वो कहां से चालू लुए तो जो revolution चालु हुआ है वो हमारे आजिदी के बाद स्टार्ट हुआ है। इसलिए रिज़ते बाद स्टार्ट हुआ। लेकिन देट वाइज बात करें तो 48 में सबसे पहली बार जब सिलिकॉन ट्राइस्टर का इंवेन्चन हुआ है। इंडेस्टी में 1948 की बात है और बैल टेलीफोन लेबर्टरी में आप कभी सुने भी होंगे कि बैल टेलीफोन लेबर्टरी में सिलिकॉन ट्राजिस्टर का इंविंसन वहां सिलिकॉन का इंविंसन वहां से स्टार्ट उसके अगला जो इसका इंविंसन का जो नेक्स स्टेप था वह स्यार के इड्वांस्मेंट की बाद हुआ और लगबक एट यह बाद हुआ 1956 की बात है अगेन बैल टेलीफोन लेबर्टरी में सिलिकॉन कंट्रोर रक्टिफायर का इंविंसन हुआ उसके बाद तो फिर पास एकदम चालो हो गया इलक्ट्राजिस इंडस्ट्री में एकदम बूम आना चालो हुआ क्योर कैसा होना चीए फिर क्या बता था तब तक क्य इसके बात से माला जाता है कि पावर एलेक्ट्राजिस का जो एरा जो स्टार्ट हुआ 1958 से स्टार्ट हुआ जब अलेक्टिक मोटर की कंपनी जो थी वह थी वह चल रहा है इसी पर चल रहा है इसके एराउन में चीज़े घूमते जा रही है कि आपके पास और क्या क्या एडवांसमेंट होना चीए तो आपको पता होना चीज़ सब्जेक खता होते तक कि क्या क्या लिमिटेशन है पावर एलेक्ट्राजिस की और हम इसमें क्या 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 पॉसिबिलिटी आज भी इससके हैं अब ऐसा है तो हैं हमारे पास कोई-सी बैटरी होती है ऐसा तो है अगर मैं बोलू हमारे पास क्या है मिसमेचिंग मिसमेचिंग क्या है हमको जो चाहिए और जो हमारे पास है उसमें अगर जो हमको चाहिए अगर वह आल्रेडी एवलेबल है तो हमको copper की मरताम कीं क्या पुरान जमाने में pirrega उस लेटर को चीन्ज कर दी और सामने वाले को भेज दिए इसा सोद्ध होता था उसका काम क्यों होता था वह आप से ले रहा है एक सेंडिंगे से आप दे रहे और लिया और लेटर को दे दिए जित्तप से सट इथा था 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 कि अब लिखना जानते हैं अभी आप लिखते हो कि किसी को बिखते हो कुछ गीटिंग काड़ में जानते हो टीक तो तो बहुत लिखता हूं तो मैं बढुरण नहीं थी क्योंकि जो हमारे requirement ही जो सामने वाला जो भेज रहा था वह हमको मिल रहा था अब में को अभी हमको पता है कि कोई हमारे पास DC transformer तो होता नहीं क्या हमाँ पास DC transformer होते हैं क्या हमाँ पास AC battery से वे पले नहीं है अब में को अगर mobile phone अगर charge करना है तो में को AC grid से में connect किया अब में को ये converter चीए जो मेरे 5 volt DC पर अगर में को काम करना है तो 5 volt DC पर में को convert करके दे दे तो में को converter चीए जो एक AC grid से पुरा का पुरा उसको pure DC में convert कर सके तो जो electronic circuitry जो थोड़े पहले में दिखा रहा था charger के अंदर क्या लगा हूँ जो electronic circuitry का जो इन्वेंसर ने electronic circuitry की जो एक एक components है वो बड़ा important है कि वो पूरा का पूरा convert कर दे रहे तो आपकी life कितनी ease हो गई किया आप बस एक convert पर्केट से purchase किये और आपके सब कुछ काम हो रहा है तो मैं बहुर रहा हूँ कि हमारी जो load की requirement और जाओं पास available जो चीजे है इसके according जो mismatching के mismatching को cover करने के लिए हमारे पास convertor है एक और एक example लेता हूँ यह तो मैं एक mobile phone charger का लिया suppose करो एक और example लेता हूँ अगर वही तोड़ दिया पान अगर वही तोड़ दिया थोड़ा सा नुक्सान होँ सामने होला सेलेक्टि कर लेगा सब्सक्राइब क्या वह रहा हूँ तो कभी भी आप electrical instrument और कभी भी आप interview देने जा रहे हूँ तो आप हमेंसा charger तो रखो बट ऐसा ना हो क्यों टूटी ने रहा हूँ ठीक है लेकर सेगेंड चीज़ आपके पास सब्सक्राइब अभी power bank की बात कर रहा था power bank की बात कर रहा था कि सब्सक्राइब आप DC available है अगर मैं पास DC जो है जो DC आपके पास available है DC available सब्सक्राइब 25 वोल्ट है और मैंको जो DC की requirement है जो DC की requirement है वो 5 volt DC की requirement है मैंको बोला जाए कि एक circuitry ऐसा डिजाइन करो कि आप 25 वोल्ट को 5 volt DC में convert करें तो बहुत ही आराम से हम डिजाइन कर साथे उसके लिए पावल टाइंस की जरुवत नहीं है उसके लिए तो हम network इत्ता जानते हैं अलग बात है कि बहुत सब में पहले पढ़े से भूल भी कहूंगे तेकि फिर भी network की help से मैं तब 5 ohm लेता हूं मैं और इसको 20 ohm ले लेता हूं ठीक है और मैं बहुत हूं कि यह आपके पास लोड हो गया इसको connect कर दिया और यह लोड आपके पास यह लोड ठीक हुआ कि अब हुआ क्या देहां देखना अब मेरे मेरे पास जो available जो DC था वो 25 वोल्ट था और में पास जो DC के requirement थी ओ 5 वोल्ट थी DC जो लोड की requirement थी requirement मतलब लोड लोड की requirement थी तो मैं 25 वोल्ट लगा और रजिस्ट्री शर्कृट रिजूश कर लिया तो यह तो बहुत ही तो हमको चाहिए था वो तो हो गया कोई बात ही नहीं रजिस्टर के था कॉस भी नहीं होता बट इसमें प्रॉब्लम क्या है यह बड़ा important कि 25 वोल्ट जो था वो 5 वोल्ट में convert हो गी यह तो कर लिए अब हम अब conversion के साथ क्या-क्या हुआ यह रिखना बड़ा important इसलिए हमको समझना वह जरूरी कि हम जो चीछ पढ़ रहे है उसकी requirement क्या है क्यों हम पढ़ रहे कई बार हमको पता ही चलता हम पुरा पढ़ लिए कि हमको पढ़े बस हमको पता है कि कुछ अच्छे question solve करना बता और बोले कि हुआ की power deliver कितना हो रहा है सब्ण बावर डिलीवर तो बताये देंगे कैसे 25 व disrespectful न तो कितना पावर डिलिवरद हो गयो कितना k डिक्षर यह वह सर either Brzee इंटु आर तो सब्सक्राइख एसेल और रहें रहें तर तो Kवाँए इसेर आरो आप देख के इतने रहें टेंटिव lazy वाट्ट लेकिन पावर जो हूख गोरा मुंट के पास है आनृमन के पास 20 वॉर्ट यह अपके पास यह यह पर लॉस और यह यह आप दे कितना रहते 25 वाट लेकिन पावर जो एब्जॉब होरा लोट के पास हो कितना है फाइव वाट तो पावर लॉस जो हुआ वो कितना वह पता आपके पास 20 वाट यह आपके पास यह यह पावर लॉस हुआ यह पावर लॉस हुआ क्या I square into R कितना है 20 20 वाट का पावर लॉस हुआ अब सोचो 25 वोल्ट में से ही आपके पास 20 वाट का आपके पावर लॉस हो गया और सोचो अगर आपके पास किलो वोल्ट के फार्म में अगर होता तो सोचो पावर लॉस कितना बढ़ना चालो होता यह तो सिंपल 25 वोल्ट ही था आपके पास 25 वोल्ट में देखो पावर लॉस 20 वाट है कितना है पावर लॉस 20 वाट है आपकी requirement complete हो गए जो आप चाहते हैं कि 5 वोल्ट DC को मैं लोट के लिए मैं यूश कर लों तो 5 वोल्ट DC आपके पास आगया लोट में लेकिन सेम ताइम पर आपके पास क्या हुआ पावर लॉस कितना हुआ 20 वाट अब अगर मैं को अब यहाँ से यहां पर जो इस्टोरी है वह पावर एलेक्ट्रोनिस की स्टोरी आती है कि अगर मैं को अगर बोला जाए कि यार 5 वोल्ट के DC मत्ब्दाब 5 वोल्ट का जो लोड है वह आपको चौह ही है लेकिन आपके पास जो अवलेबल हो 25 वोल्ट और पावर लॉस भी नहीं होना चाहिए तो कितना बहत्री हो जाएगा इसका मतलब देखो आपके पास कैसे स्टोरी स्टार्ट होती है मैं बोलनों 25 वोल्ट आपके पास था 25 वोल्ट आपके पास supply available था मैं बोलनों कि मैं स्ट के गछल गा दिए स्टार्टा है अब स्टों आप्रिजेंश और यह यह आपके पास लोड लगा दी है इस अब बोलनों में को ए पंता है कि मेरे लोड की requirement मैं को पता है कि मैं को कितना चाहिए ज्यान समझ ला मेरे लोट की रिक्वार्मेंट में को पता है कि कितना अची है अब यह आपके पास जो है यह जो स्विच है यह मान लेते हैं कि आपके पास कंट्रोलिंग स्विच है सब स्करों कि कोई ट्रेमिनिल जो होगा वह कंट्रोल अधी पता होग zitten अगर का किंट्रोल स्विश अगर युश कर रहा हूं यहांICE Κंट्रोल गेट टर्न ओफ वाला यूश कर लूँ स्विच ऐसी आर यूश कर लूँ या पावर मॉस्पेट इप आई जी बिटी कुछ भी यूश कर रहा हूँ अब देखिए कि समझने वाली बात है कि मैं बोला कि यहां पर भी तो वही हो रहा कि से 25 वोल ता 5 वोल चीए ता कर लिए क् पूरे पाल्टाइस में स्विच का मतलब डिवाइस ही है अब मैं बोल रहा हूँ कि देखो स्विच कर रहा हूँ आप देखो कैसे करूंगा मैं ऐक गेट सिगनल लिया तीक है ऐसा करके मैं करते कि आगे ये gate signal लिया ओचिक है gate signal है झी कई मैं on करूगा तो किया होगा बताँ अगर मैं इसको on कर दूब की अतलाँ switch है तो दूझी होता है logical ही तो on या off switch है तो दूझी होगा क्या होगा on off हम एक बताँ जब दूझी होगा जब ये switch on है ये dw on है यहांस देखना आपके पास वह चीज़ों को अपना आसान रखेंगे और मैं पहले भी बोलों कि मैं एक एलेक्टिकल के टीचर के समान नहीं बढ़ा पाऊंगा पावलतानिक्स लेकिन आपको मज़ा बहुता आएगा थर्ट परसन कैसे देखता है वो बड़ा इसफेट आन हो गया यह SCR आन हो गया यह 25 वोल्त है यह स्विच आन होगे बता आपके पास आइडेली जो आटिवाइसेस होता है उसका वोल्टेज ड्रॉप जो होता है जीरो होता और प्रैक्टिकली बढ़ाई स्माल होता है बन से टुवल्ट के आसपास तो सीव स्थीआ मैं बोर रहा हूं यह लोड रहे है बता वी नौट की वैली कितना है बता वी नौट की वैलू कि लेकर लिया मन लेते हैं लोड रजिस्ट्री लोड ले लिया इस ओको अब मैं बोर्णाओ कि देखो V not की वल्य तो 25 वोल्ट है, switch on है, अगर स्विच ओफ है तो क्या होगा, अगर switch ओफ है तो current जीरो फ्लो होगा, switch off है तो current कितना फ्लो होगा जीरो, अब ध्यांस देखना, अब मैं बोर्णाओ कि switch off है, तो आपको implementation भी समझाएगा, कि 25 वोल्ट ह है और यह स्विच ओफ है यहां पर लोड एक रजिस्ट्री लोड लगा आर्की वैली इंपॉर्टन नहीं है इक लोड लगा कि power कितना है इसका power on के case में कितना है सर्व तो वोल्टेज इन्ट onc कितना हो रहा है कितना हो रहा है तो बात नहीं कर रहा है लेकिन वुल्टेज तो जीरो है कितना है जीरो हुं हरboday है सो स्वर्थे बना अधिए उन्हीं था इस दो मतलब है इसको किइए कि mogę करोगे तो एक जीरो तो दूसरा तो फिर कुछ भी हो जीरो यह वोगा इस तो में भी कितना है पावर आप के केस में जीरो है तो पावर जीरो है अब देखना धिहान से कि ठीक है सर इस अच्छी बात है कि आइडियल स्वी चूश कर रहे हैं तो इसलिए आपके पास पिछले 25 इस अच्छी साल के जित्ते बी कुछन देखोगे बीस साल के जित्ते बी कुछन देखोगे पावला इस km कि को जब या इनफंग है बुक वाले इतने चीज नहीं लिखता है आड़ी के प्रोफेसर का पूरा फिवरेट इस्टाइल अपने लिखने का और करना भी चीज़ आपके पावर लॉस कितना होगे तो इसलिए आइडियल स्विचेश में पावर लॉस कितना होगे जीरो क्यों ऑन के के समें वोल्टेज स्विचेश की बात कर लिए ठीक है आउटब रोफेसर कितना है चलो में ऑप्ट वोल्टेज का फिगर बना देता हूं आउटब वोल्टेज का फिगर बताना क्या हुआ जब स्विच ओन था कितना समय तक अभी बात नहीं रटी ओन लिख दियो बस में कितना और टी ओन से लेके टी तक कितना था जीरो और उसके बाद फिर से 25 वोल्ट ऐसा बढ़ते जाएगा यह यही हुआ आपके पास सरे तो प्रियोडिक सिगनल हुआ हाँ वाई क्यूंकि कंट्रोलिंग से अपने लगाई हो गेट सिगनल लगाए है अब मैं को बताओ कि यह वी न से तो सर एवरेज वैलू अगर मैंको फाइंड आूट करना है वीन आरेज वैलू वेन आज़ वैलू होते हैं अरेड हों अरे टो इसको आप ड्यूटी साइकल बोलते हैं अब ड्यूटी साइकल को आप मसीन में भी बहुत पढ़े होंगे कुछ तीचर कैपिटल डी लिखते हैं कुछ लोग अलफा लिखते हैं मैं डैल लिखना पसंद करता हूं तो वैराइटी आप तो वैराइटी आप सिंबॉलिक नोटिसन यूश्च करते कुछ लोग के भी लिखते तो इस ओके मैं ड्यूटी साइकल लिखा ड्यूटी साइकल कितना हो गया ट्यूटी अब यह को बताओ कि मेरी मेरी रिक्वार्मेंट क्या थी मैं क्या चाहता था यह देखो यहां से चाल मतलब 1 by 5 का मतलब है टी यह इसका मतलब यह है कि आपकी पास टी आम की वैल्यू कितना होगा तो स्वैप्ग अगर मैं कर देखता हूँ तो पता है आपके पास विदाउट लॉसेज हलो विदाउट लॉसेज में को आउटपुट में 5 वोल्ट मिल गया इसको बोलते हैं इंट्रोड़क्शन आप पावर एलेक्ट्वानिक सिस्टम क्या हुआ पता आपके पास आपके पास एक फिक्स डीसी था 25 वोल्ट का और यह पावर मेंक में इस्टोर कर लीए उसके अदा डिफरेंट डीसी लॉड को आपको यूश करना है तो कर लो तो एक्चुली क्या हुआ पता आपके पास अगर सिस्टम की बात की जाए तो रजिस चीजे कर सकता हूं मैं को बता हूं मैं 5 पोल्स यह ठा तो मैं टीए ओन को कितना रखां क्या मैं 9 MRI रख सकता हूं आब सब्सक्ते अंगर कर आठें तो आप करूंगा इसका मतलब करना क्या है मैं को जो कंट्रोलिंग स्विच्छ है यह किते देर के लिए ओन करूंगा यह मेरी 24 से जितना में को लोट की requirement होगी बट इस सब में power loss कितना हुआ sir power loss तो हुआ ही नहीं लेकिन रजिस्री नेटवर्क से तो आप नहीं बना सकते और रजिस्री नेटवर्क से अगर आप बना भी दिये तो power loss हुआ एक चीज दूसरा चीज यह 5 इसी को क्या बोलते हो इसी को आप बोलते हो जिसमें क्या बोलते हो आप आप बोलते हो कि मेरे पाफ फिक्स डीसी है यह फिक्स डीसी है और मैं वेरेबल डीसी में कनवर्ट कर सकता हूँ यह वेरेबल डीसी में तो यह जो चौपर आप लिखोगे इसके अंदर क्या होगा यह स्विची तो होगा या यह सब स्विच होने वाले चाहे मैं रेक्टिफायर पढ़ाऊ हूँ चाहे चौपर सबस्क्राइब करेंगे इसका मतलब एक फीचेकर लिया कि आपकी पास पावर ईलेक्टॉनिक्स का इंपॉर्टेंश हुआ कि आप चाहते क्या थे पाउल टाइंस के नीड क्या है क्या आप अच्छा लग आपको उपर से लॉसेज भी यह सब मैं बोल रहा हूं एक सर्कुट डिजाइन किये और वैरेबल डीजी आपको जो चाहिए वो ले लो यार तिब आप जो मैकनिजम हैं उस मैकनिजम को मैंच कर पढ़ाऊंगा क्या चौपर उसमें पढ़ेंगे स्टेप डाउन चौपर तो सब पढ़ेंगे अलग-अलग सब्सक्राइब के साथ तो मैं बुरूँ कि अगर मैं पहले से पता हो कि हम पढ़ने वाले क्या है चीज बहुत ही आसान होगी हमको इंप्लिमेंटेशन आसान कि जब हम चौपर पढ़ रहे तो यह सर्कृट बना कैसे हम सी पढ़ते एक नया चेप्ता चालो हो गया फिर नया चेप्ता में नया कंसे में नहीं चीज़े पता होती है क्योंकि हमको डिजाइनिक आती नहीं हमको इंप्लिमेंटेशन सा पता नहीं और हमको अपनी रिक्व अगला चेप्तार हो गया मतलब क्या हो गया चौपर फिक्स डीसी को वैरेबल डीसी इसी चेप्तार का नाम होता है चौपर थोड़े पहले जो लिया था और एक्टिफ हार लिया था हमें जो आप यूज करते अपने बैटरी को चार्ज करने के लिए तो द्यान से नोट करे केमरा को प्रॉपर यूज करें प्रकास मैं तो फिलो में आ जाओंगा फिर में देखने ही पहूंगो कि केमरा भाई रखना है कि केमरा भाई रखना है कि केमरा यह सार्च करता है कि लिए थार्ड एक्जाम्पो लेता हूंगो कि आप एरिया पन टाइम परेड यूज क्याता सिंपल जैसे हम लिखते हैं पिरोडिक सिनल का अभरेज वैली एरिया पन टाइम परेड तो जैसे आपके पास वी नॉट की वैल्यू डेल वियस आया उसमें से वियस जोता हो डीच्थी था और आउटू वोल्टेज जो था वियर्या अपर विकास होते है इसे के जालनके पास भाप ऑच्या हो यह ब्स यह रखर और जहीं कि विनडि साप्लाह ऊट पुटिएरं संदि नॉट इसका आउट्पेश्थ सोग गया WordPress शार्आउड पको करेण हो यह रीचेन यह कृतिवे नॉट यह अर्झे ठीका आपके इसका मतलब है कि यह स्टेप डाउन चॉपर था जो मैं इंप्लिमेंटेशन किया इस टेप आप कैसे मनाएंगे बहुत सरी बाते हैं तो चैसे एक एक जांपल लिए पावल टाइंस सिस्टम की बात करते हैं अगर आपको लॉंग डिस्टेंस में अगर टांस्मिसन करना है कि इन जन्रल्य आपको पता होता है कि हवी डिसी जो ट्रांस्मिसन होता है ज्यादा एफिसेंट होता है कंपेर टू अपके इंटर्विवीज बगेरा में भी कूश्चन साते हों इन जन्रल्य आप एक एलेक्टिकल इस्टुनेंस होता आप अच्छा खासा सब नॉलेज एक जनेरेटर एक स्टेशन लिए एक जनेरेटर एक स्टेशन लिए हो गया है इस टेप आप ट्रांस्वर्मर लिए हो यह हो गया हाई वोल्टेज एक आपके पास बार इस्टेशन ले लिए यह जनेरेटिंग इस्टेशन इस्टेशन इस्टेव टांस्वर्मर अब अगर सपोस्ट करूं कि यह का सिम्बॉल बना रहूं कि अधर एक्टिफार अंदर में तो बहुत सारी चीज लगी रहती एसी आपके पास डीसी यह एच्वी एसी जो सिस्टेम हाई वोल्टेज एसी यह एच्वी डीसी में गन्वर्ट होगे रहे ία क्याल है यह परहे आपका थ्टांस्मिश्ट Bewbert अस्वी परेए एसी आपका इनवर्टर इसी यह रास पैस कoire दसेग्डाइ टांस्मिश्ट आपका फिल ह confrontation यह एसी में अबट हो गया है फिर आप एक टांस्फरमर लगा लो कि इस्टेप डाउन टांस्फरमर कम कर लिए हम और यह रिसीविंग और यह बार इस्टेशन टू यह यह इस्टेशन इस्टेशन इसको कि बाउर सिस्टेम और लिए आपके पास ट्रांस्मिशन हो रहे हैं कि यह मैं बहुत सारी चीज इवन में से जादा आप आईडिया रखते हैंगे सब चीजोग इन्पॉर्टनिक्स यह आपके पास की यह आप इसके बिना तो आप नहीं कर पाऊगे को अप पर बना प्री ये सऩ कर तो अब सेंडिक नेइपस ते उसा पिर भी हो seven नहीं से सिस्टेम आपके पास यह यह श्यालानों आपके लुच्राइन स से कंवर्टकर कर एक सब 달क करनेूगे पिर आप पावर टानिक सिस्टम यूज़ किया अगें चैनल के पास तो आपका जो यह रिसीविंग एंड वाला जो है आपके पास यहां पे यहां पर बीकन वर्ट लगा हुआ फिर से आप श्टेप डाउन कर लिए और जो आपको चाहिए तो आप भेजना चाहते तो आप फ यह जो यह से अफिफेजन को फिल करते हों कि वह यह फिल प्रिण की फिलिंग आती है जब वह नहीं मिलता है अब वैसे दो इसके कई कम आपके लिए अपकर वाले को दिन में एक बार उठते होंग और बोलते होंगे ऑश्यंद यहंसा थोटा नहीं होगा कभी होती है तो हमको दिखे चाहिए ना दिखे एवरी वेर पावल टानी सिस्ट्रम कि यह हम बना दिये हैं कि अग्युक्ष जानते भी होंगे जैसे इवन आप स्वाइस अगर मैं बात करूँ तो यह डिस्टेंस देखता हम नॉट कॉस्ट यह यह कॉस्ट यह कि टर्मिनल जो कॉस्ट होती है आपके पास ही सिस्टम की कम होती है लेकिन जैसे से आप डिस्टेंस बढ़ाते जाते हैं आपके पस वो ही सिक आपके पास ज़्यादा बढ़ते जाते हैं ही ही सी अच्वीडी सिस्ट यह इस सब टर्मिनल कोस्ट यह जगा पर आपके आपके पास इसको ब्रेक इवन डिस्टेंस बोलते हो गया ग्रेक इवें दिस्टेंस तुम से ऊप्सी बेरेंगें तुमिंटर नगी फिस्टेंस उन्ट करेधा है । जयत्टे ज़्याद मची तह सी क सबसे कर्म करा हिं फ्रूस allora शो भी आप साहएं कोgest सी स्टेंस यह आप 22 सब्सक्राइब करते गाए कि आप हमेंसा मैथामेटिक जरूर पड़े कि वो तो आप एक एक्जाम दे रहे हो आप एक एस्परेंट भोग आखर तो बहुत अच्छा मैथामेटिक साना चीए लिए मैथामेटिक सेयों कुछ यह वह जैड़ कर रहें है तो हमारा में यह था कि आवल का नी सिस्टम एवरिवेर है चाहिए पावर सिस्टम में आप फिर लॉंग डिस्टेंस आगर आप ट्रांस्विशन कर रहे है तो भी आपको पावल टांस कन्वर्टर चाहिए जो रेक्टिफार लिखा देखने में लग रहा है इस वेसी डिसी का कम होता है कंपेर्ट टू एच्वी डिसी टैमिनल का उसे जिस जगह से हम जहां पर हम इसको डिजाइन कर लें है कि एक एक्जाम्पल एक को रगार लूम है कि एक कंट्रोल रेक्टिफायर लेता हूँ जो हम पड़ेंके तो टू वीएएंगा पाई कोस अलपा सबसे स्टेंडर रिजाल्ट बाना जाएगा तो रेक्टिफायर का फुली कंट्रो ब्लिज रेक्टिफायर का सबसे स्टेंडर और सबसे इंपॉर्टन रिजल्ट यही होगा विदामिनि पढ़ें तो ठीकिए तो और अगर मैं इसको ये DC मोटर से अगर कनेक्ट कर दू तो जो भी आप आर्मेचर का वोल्टेज लिख़े हैं है तर्मिनल वोल्टेज लिख़े हैं ये तो V 0 के वैली वी A के बराबर होगे और ये इसी आपके पस यहां पर जो आर्मेचर वोल्टेज है वो आउट वोल्टेज के बराबर होगी आपके जी स्पीड होती है आपके बाद डिसी मोटर की प्रोपोस्टनल टो आर्मेचर वोल्टेज है टर्मिनल वोल्टेज DC motor की जो speed होती है फिर वो auto voltage की proportional हो गया वो जो speed है वो function of alpha हो गया alpha के बाप firing angle है यहाँ पे alpha यह controlling parameters इसके अदब है कि आप speed of DC motor की speed जो है वो control कर सकते हैं सके थुरू speed of DC motor यह control किया जा सकते है बगार यह power power system में लगा हुआ यह power power system में converter लगा हुआ AC to DC में आपके पस convert हुआ DC motor की speed अगर आपको control करना है तो alpha की coding control करो अगे यह machine का part हुआ अगे यह आप में से जादे जाना है जिसे तो जानो कोई नहीं है आप तो एक जामपल लिए आपके पास की speed of DC motor को गर control करना है controlling आपके पार लगा दिया है तो हमको जाद पता हो कि what is the need of power electronics हमको पता हो कि हमारे पास जो आवलेबल जो चीजे है और जो हमारे requirement है उसके विच में mismatching है वो converter हमारे mismatching को cover करेगा यह जो specs है आपके पास यह converter ही तो है मिस्मेचिंग है ना मतलब इसको निकाल दूंगा तब तमारे ना boys और girls का difference ही कहता हो जाए तो हर देगा converter मेरे लिए बहुत ही important converter रही है यह लगाई यह बहुत ठीक है अगे बढ़ते जाते हैं तो आपके पास की need की बात हो आपके पास की power time system हम क्यों पढ़ेंगे तो हर जगा हम यूश करने वाले और यह हम अलग-अलग chapter हम पढ़ेंगे और मैं बोला भी कि इससे छोटा syllabus introduction wise कुछ भी नहीं है लेकिन जब हम पढ़ने जाएंगे तो ना खतम होने वाला syllabus कि इस रेक्टिफायर बोलने से start होता फिर खतम नहीं होता हूं ठीक है रेक्टिफायर बोलने से कि एसी से डीसी में convert होता है खतम हो गया नहीं चॉपर बोले देखो अब भी खतम कर दी चॉपर को तो फिक्स डीसी था वेरेबल डीसी बना लिए एक इंवर्टर की बात करेंगे इतना ही ओवर रॉल कि कैमरे को करेंगे शिप्क करूं मैं कि एक लास्ट एक्जामपल लेता हूं अब लिगे संवाज से एक लास्ट एक्जामपल यूश्ट कर लेता हूं तो बेठा तो नोट कर लिए हूं क्याई थी एक डायोड लेता हूं मैं आउट्पूट में कैपिस्टर लिया एक रजिस्टेंस लिया और एक स्टेंडर डायोड लिया हूं 1N4004 इसका PIV रेटिंग ये स्टेंडर डायोड जो मार्केट में मिलता है 400 वोल्ट है इसका पावर जो रेटिंग है वो वन वोट के आसपास यह है सिर्ट अब 30 विभार हुब दो तो बहें किया भार यह निकल यह है ज Täिए धां beslें को लिए कि देत का इंधे वह बथी परांगें हम कभी परचेस किया कितने लोग परचेस के मार्केट जाके परचेस के इतने लोग परचेस किया ना मतलब को लिखके दिया होगा वो लेने गया होंगे न ठीक है तो मैं बढ़रा हूं कि देखा सपोस करो यह 120 वोल्ट और यह 50 हर्ट यह लगबग इसका RMS वैल्यू यह तो RMS इसका अगर मैं इसको लिखू तो इसका लगबग पीक वैली जो होगा 170 वोल्ट के आस्परस होगा तो 170 साइन हंड्रेट पाइटी यह वोल्ट आपके पास एक एसी हो गया यह क्यों लिए एक्जांपल यह मैं दिखाता हूं आपने को इंपॉर्टेंस जो सब्जेट अम्राद इन पर इसका खुबियों की बात करते होने के बाद तो कमी यह हैं तो अभी हम पावल्टेंस की अडवांटेश की बात कर रहे है पॉल्टेंस की बत कर कि बीफोर मेरीज वाली बाती चल रही है अलों देखो आपके पास एकी स्टेंडर आपके पास डैवर लिया वन एन फोर जिरो जिरो फोर अब मैं इसमें कुछ भी लेलता आपको क्या पता चलता है तो थोड़ी आपको आप है कि आप जान जब इसकी जगह में दूसरा नंब आपको पता होना चाहिए कि क्या चीज़े बोलने और क्या चीज़े लिखने है ठीक है तो वन एन फोर जिरो जिरो फोर है गलत नहीं लिखा हूं बट फिर भी बताया है मैं बड़ों कि देखो उसका जो पावर डेटिंग है आपके पास और पी आई भी 400 वोल्ट और हम इस पास 14 cycle 14 cycle में पुरा पाई तक तो आपके पास साइनसोडल सिगनल है 14 साइकल टी इवाइफ फोर पर टीबाइफ फोर पे इस साइनसोडल की पीक वैल्य होगी ये इसके पास आ जाएगा इसकी पीख वैल्यू कितना है हो गया और इसके पास 170 वोल्ट आ गया और फिर अगर आप आर और सी की वैल्यू सेट कर ले रो डिस्चार्जींग जो आपके पास है आप जानते हो कि आर रोड ची की जो वैली होना ची आपके पास अगर टाइम पर रेट के कंपेर में ले ले लिए तो फिर डिस्चार्जी थे कि नहीं हम तो हमारे हाड में अगर चाहिए क्यों डिस्चार्ड नहीं होगा जानते ही आप इतना तो पर यार पढ़ा हो मैं आपको डिटेक्टर पढ़ा हूँ है कि एक पहले की बात है लगबक 100 साल पहले की बात होगी को तो करे अब तो करे लगेगे सर क्लेमप इंप यह डिटेक्टर तो मैं मं आज पर मैंद है कि कैपिसा की पास कितना चाहे गा गिले यहां आगया कितना उल्ट कितना गया क्वाल अब ऑन सेवन्टेटेटर सेटेट ना अब ऑन रगाँ आगया और डिस्चार्ज ने अब तो डाइवर और उसके रख में कभी पहुआद नुपाइगा डाइवर्किंग क्थम होगी वर्किंगि खतम कितना आगया 170 अब सोचो कि में resistance circuit में 170 ohm का लेके रख लिया हम 170 ohm का एक register में लेके रख लिया circuit में तो पता थे कि 170 volt हो सकता है अब सोचो अगर इसके पास 170 volt है रहान देना इसके पास 170 volt इक हमको पताए केपिशन के पास इतना ही जा सकता है और discharge हम करने हैं देंगे कितना वह एक इसके रिंट वार कितना हो गया 170 वाट 170 वाट हो गया ऐसा बोला जाता आपके पास कि पावर टाइं जो पावर फुल है वो यह है कि आप एक इंडिविज़ डिवाइस की जो रेटिंग थी जिसकी कैपेविलिटी वन वाट की थी लेकिश की कंट्रोल करने की पीएमेस की बुक लिंखने वाले कुछ लोग बहुत अच्छे इस्टेंडर डेफिनेशन भी डिफाइंड के पावल टाइंस का ते को डेफिनेशन लिखेंगे अपन वरकिंग की बात अपन इसले कर रहे है क्योंकि हम जानते है पॉजिटीपिक डिक्टेक्टर सरकेट है क किसी भी लगे न है कि 170 व्ल्ट यहां कैसे लिखे को मैं को पता है कि 170 व्ल्ट कैसे लिखा गया है तो बाम 나 सबस्क्राइन को क्यों डिफा्न कि इसे ही डिफानिट के कि पावर एलेक्टोनिक प्वल्टनिक्स चल्सक्वल्टक्स Power Electronics can handle the power flow at a level much higher than the individual device rating. Power Electronics can handle the power flow at a level much higher than the individual device rating. Power Electronics can handle the power flow at a level much higher than the individual device rating. Much higher than the individual device rating. Here, individual device rating is 1 Watt. Here, individual device rating is 1 Watt. But, the circuitry can handle up to 170 Watt. This is Power of Power Electronics. This is the short device rating rating. The circuitry is used to control the power. So, the circuitry is used to handle the power flow at a level. The circuitry arrangement is important. The circuitry is used to control the power flow at a level. The circuitry is used to control the power flow at a level. This is the short device. So, if you look at those two, you can't have a power flow at a level. It's called the power test. Why may be defined as? This is the power test. It's the power test. The way it is defined as possible. This is the power test. It's the power test. It's the power test. It's the power test. It's the power test. नहीं सर्क्रिट्री कर सकती है जस्लिया एक फिप्ट एक्जामपर अब यह तो ओगिया आपके पास की वह जिना नीड आप आवर एलेक्ट्रोनिस हों को पता चला कि मिसमेचिंग था हमारे पास जो अवलेबल सप्लाई था और जो हमारे लोट की की मिसमेचिंग था इसको कवर करने के लिए आपको एक कनवर्टर चाहिए था जैसे हमारे पास में बोला भी कि जैसे मेरा सब्सक्राइब कर आपको पता चल गया अगर मैं आपको पता है कि आपको पता है कि अगर में कोई सब्सक्राइब करने कि अगर मैं बात करो तो बहुत स्टेटमेंट लिखनी ज़रूद नहीं कि हमको पता है हम क्या पाट रहे है ठीक है और कोई उनसेटी के स्टुएंट भी नहीं है आप बोल सकते हो हाई-reliable हाई-reliable है तो हाई-reliable लिख सकते है ऑक्यों रिलाइबल है क्योंकि कोई mechanical moving part नहीं है तो reliability तो ज़्यादा होगी हाई-reliable है हाई-efficient है क्योंकि आपके पाल losses नहीं होते हैं क्या आप switches करते हैं आप पाउर losses minimum है रिज नहीं लिखना है तो आपने लिखें कि हाई-efficient है हाई-efficient है स्मॉल इंग साइज स्मॉल इंग साइज तो किहेकर लिखें हमन हाई-liy reliable, high reliable है, highly efficient हिए तो high efficient लिखते है पीका लिखें लिखें हमन स्मॉल इंग साइज पास्स रिस्पॉंस पास्सर्स रिस्पॉंस जब भी moving part नहीं होगा mechanical moving part नहीं होगा तो maintenance लोगा, efficient होगा यह सब हर दक advantage जैसी चीज़ होगा यहाँ भी भी आप mechanical body और mechanical part की बात नहीं करें तुझे से अपन लिखे ऐसा कोई पूछनी वाला नहीं है नगर मैं disadvantage की बात करूँ है इसमें limitation की बात करूँ जिस पर काम चल रहा disadvantage की अगर मैं बात करूँ तो जो सबसे इसमें जो main जो problem है जो serious problem है वो एक ही problem है उसनी के आरान में घुमते रहती और भी चीज़ है लेकिन जो सबसे serious problem है तो अगर मैं लिखू कि main disadvantage of power electronics तो बहुत सारे दूसरे points की बात नहीं करें कि power factor की बात नहीं करना चाहता मैं अभी यह ही सबका main problem है जो serious problem है आपके पास वो इसली के आरान में बात होते रहती है बागी जो problem से serious problem नहीं है तो जो हम पढ़ते समय रहेंगे आपके पास क्यूंकि जो problem से कोई उस पर question तो फ्रेव होगा ने गेट की बात करें तो जो problem से उसमें तो होका नहीं वो तो हम mathematical बात करने वाले हैं कुछ theoretical बात करने वाले हैं लेकिन जो problem से हाम निक्स किये जैसे लाइक अगर मैं बात करूं कि जैसे मैं बूला input and output है दोने जगा पर एक दिन बीच में एक आप मेरा वह आला देखे कि स्क्वेर वेव फॉर्म लिखा था बस उसमें एक देखेंटा बात की होगा सिभी स्क्वेर वेव फॉर्म तो अगर मैं बोलूं आपके पास जैसे की पास्ती यूश करूंगा क्यूंकि कोई वर्किंग तो अभी बता नहीं रहा हूं तो जैसे जब हम पढ़ेंगे ना पावल टानिक्स हो सकता आपको जीरो पता माल लेते कि आपको पावल टानिक्स आज ही पता चला कि पावर रोजेक्टानिक्स का मतलब क्या होते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम हो यह वैसे भी कुछ एजिम नहीं करता है आप जानते इस बात को यह आपके पास दे दिया यह वी एस है और यह आई यह यह डायोट से नमबरिंग अभी ज्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं दी वन दी टू दी त्री दी फॉर यह आपके आपके अस कंटियोंस कंडेक्स ना रिपल फिर की जब मैं बात करूंगा तब मैं बढ़ता हूं को दी लोट करेंट को इसे बनता है कि जब जब पॉजेटी हाफ साइकल देते डी बन और डी टू आ अप साइकल में तो आपका जो सोर्स करेंट का फिकर यह बनते जाते जाते जब आट करेंगे जब पाउल टा निस पें आप्टिफियर पढ़ोगे यह आई नाट है लोट कर यह source current का figure है और यह square waveform क्योंकि I0 जो ता हो constant current अब यह आपके पास एक square waveform है जब मैं पढ़ाऊंगा इसको तो आप देखोंगे कि जब मैं square waveform मनाऊंगा तो भी बहुत सारी बाते करूँगा कि यह odd signal है, half way symmetrical signal है बहुत सारी बाते करूँगा और फिर मैं इसका expression जब लिखूँगा IST का जब expression लिखूँगा तो यह 2i0 है तो मैं लिखूँगा 4i0 upon n pi sin n omega t पता आपके पास और n की जो value आपके पास सिब odd harmonics होते है 1, 3, 5, ऐसा आपके पास यह बात ही करेंगे, आप सोचिर होंगे कि सरी यह कैसे तो पता ही कि सरी जब लिखा है तो 4i0 upon pi है एक sin omega t है कि 3rd harmonics होगा 4i0 upon 3 pi तो ऐसे harmonics होते है आपके पास और फिर इसी जगा पर हम different बात करना चालू करते हैं कि distortion factor क्या होगा current distortion factor क्या होगा ऐसे करके बात करना चालू करते हैं तो फिर हम distortion की बात करते losses की बात करना चालू करते जो problem occurs होता है तो मैं बहुता है कि serious problem यह कि हापे harmonics जरूर होगे अलग बात है कि harmonics को हम कैसे minimize करता कि यही सबसे important चीज यह source current का figure बनाओ यह AC to DC converter यह active hour AC to DC converter यह यह harmonics आपके पास यह third harmonics है यह fixed harmonics है तो harmonics का एक problem रहता आपके पास की जब भी आप पढ़ते हो तो harmonics को कैसे minimum कर सकते है उसी के बारे में discussion होगा जब आप inverter की जब बात करोगे जसे जब inverter हम पढ़ेंगे तो आप दिखो कि एक DC देंगे हम दो यह inverter यह आपके पास एक fixed DC देंगे यह fixed DC दिया है suppose कर यह VS दिया पता इसका जो output होगा वो ऐसा होगा AC चाहिए आपके पास AC मतलब sinusoidal नहीं मिलता है यहाँ पे AC का मतलब होता है square waveform इस average value 0 है तो DC इसमें 0 है यह बन गया यह VS है यह minus VS है यह यह V naught यह inverter है आपके पास यह AC output यह V naught के अगर मैं बात करूँ तो again आपके पास होई आ गया summation N equal to 135 infinite 2 VS तो यह 4 VS upon N pi sin N omega T यह तो यह बहुत ही important होता है कि जब आप एक inverter में बात करते तो आप एक DC को AC में convert करते हो और आपको एक sinusoidal AC term चीह रहे था 4 VS upon 5 sin omega T यह लेकि इसके साथ साथ जो बाकी component आते हो सब हाम निक्स होते 4 VS upon 3 pi sin 3 omega T फिर 4 VS upon 5 pi sin 5 omega T यह आपके पास है और यह undesirable term जो desirable term हो यह है क्योंकि आपको DC को एक AC में convert करना ते the pure sinusoidal signals लेकिन आपको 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 से square waveform मिलेगा जब आप working पढ़ेंगे voltage source inverter जब मैं deal करूंगा inverter में आपके बहुत सारी बाते करेंगे voltage source inverter ठीक है कोई भी सोचे नहीं कि यह क्या होगी है पढ़ाई नहीं रहा हूं मैं तो इंट्रेक्सां बता रहा हूं मैं कौन सा कोई topic पढ़ा रहा हूं जानते हो जब topic पढ़ेंगे तो इस topic में कोई सी बात नहीं बचेगी होती नॉमली डिजाइन कर लेंगे हम लोग जब आपके पास यह है तो जब आप बोलते हैं डीजी से एसी में गनवर जाएगा यह मिलेगा आपको इसा कोई तरीका नहीं जिसमें आप पल्स फिट मॉडिलेशन वगरा कुछ अडवांस लेवल जब जाएंगे तब हम सानसुरल की डायट बात करेंगे तो अदरवाइस एसी का मतलब इसको कैसे मिनिमाइस करेंगे ठीक है मैं फिल्टर सर्कृर्टी यूज कर लूँगा मैं लोग पास फिल्टर य मैं से उतना सेट करूँगा एक्स्टरनल सर्कृर्टी रिजाइन करूँगा और ऐलिम्नेट करूँगा बहुत सारी बाते हो सकती है लेकिन जो सीरियस प्रॉब्लम है वो हामनिस को मिनिमाइस करने का है जाए फिर वो रेक्टिफायर का जो इन्पूर्ट साइड हो तो पता आउंगोत आप देखेंगे जित्ते भी कुश्टन फ्रेम हुए इसके अराउंड में बहुत सारी बाते 70 परसेंट बाते आईड के प्रॉब्लम को हटाई दोगे आपको कुछ नहीं करना आपको एक्जाम है कुश्टन सौल करना है लेकि मैं बता रहा हूं कि इसनी पर से और मिनिमाइस किया जाए कि फ्रिक्वेंसी इंटर्फ्रेंस होता फिर प्राब्लम बहुत सारी है ऐसी प्राब्लम यह जो दुद तक भी नहीं है आउट अप देशले बस भी प्रॉब्लम है फिर ठीक है और तो मैं बहुत रहा हूं कि हम डिसद्वांटेज की कम बात करे है लेकन क्यों घर की बाते करें हम बोरेगेश काष्य प्राब्लम है और वह प्राब्लम से हाथ से जबशाने का की आध सीपर ही कहीं और दिल्एगा एन्ट को बहुत सारे लिखे लेका की पान्च शे ट्वांटेज कंए इस तहात में बात नहीं करना चाह तो पस पर ऊप्र disadvantage जिसको बहुत value ने दे रहे हो ठीक है तो यह आपके पास बेसनिक introduction था आपके पास की what is the need of power electronic system what are the advantages of power time system और limitation पर मैं harm nix तक limit रहा कि harm nix तो आएंगे ही और इसमें अगर लोग यूश करते तो बोलते की एक power time पढ़ने के लिए लोग को बहुत network आना चाहिए लोग को बहुत analog circuit आना चाहिए अलग बात है तो आपको आता है बट फिर भी अगर मैं power time से start करता हूँ और आपको network नहीं पढ़ाता analog नहीं पढ़ाता तो दो मैं को problem नहीं होती मैं को problem zero होती अपको signal आता है नहीं आता है इससे में कोई लेना देना नहीं आपको analog circuit कोन पढ़ा है इससे भी में कोई लेना देना निए और आपको network का के विल नहीं आता तो दो मैं अपने सब्सक्राइब करता हूं मैं कोई भी रिक्वार्मेंट नहीं आपके किसी भी चीज की कि आपको क्या आता होगा पावल टाइब से स्टार्ट कि और अपना एंड कर लेंगे तो फिर आपको नहीं पता होगा कि याद आया कि नहीं इसा नहीं बोलूँगा ठीक है इतना परसान नहीं करेंगा है ठीक है तो सब्सक्राइब क्या कि जेप बोर रहे कि electronic devices जब हम यूश करते तो आपको ऐओ अनलॉग करें तो तो और इंटरना स्टॉरिज तो हमने पते हैं कि नहीं जाने तोसक्cera जोता है वह इलेक्राइब कि एक्जाम का पार्ट इंटरना स्टोरी नहीं है अनलोग सक्रीट जो हो अपली के सने चाहिए डाइवर्ड हो चाहिए ट्रांजिस्ट हो चाहिए मॉस्फेट लेकिन फिर भी आप पावल टाइंस पढ़ते हो तो आपको इंटरने स्टोरी इतनी इंडेप्ट नहीं पता हो ल सेमिकंडक्टर तो फिर हमको पता चल जाएगा कि मिनिंग आप इलेक्टिकल इस्टुएंट लेकिन बुक लिखने माले यह एज्यूम कर लिए कि यह तो यह बच्चों को पता होता है और उनको क्या बता हम ही बच्चे है तो मैं स्टार्ट करता हूं आपके पास कि हमको क्य बच्चे हो कि लगाने लेक्ट कर लिए जाता और नौमल एक टीचर बिएजिउम का लेता तो इतनी चीज जाते होगी लेकिन जशन की आपको जानता हूं कि आपको उसके अंदर की पारने मिनिम क्या क्या चीज़े पता होना चीए जितनी चीज़े मैं बताऊंगा आचके एक लास मों ती चीज़े पता होना चीज़े Semiconductor लिखा मैं तो दो टाइप के Semiconductor होते हैं Intransic Semiconductor और एक होता है Extransic Semiconductor Intransic Semiconductor होते हैं मतलब Pure Semiconductor और Extransic Semiconductor होता है Impure Semiconductor और Extransic Semiconductor बनता कैसे हैं Extransic Semiconductor जो होता है वो Intransic Semiconductor जो Pure Semiconductor उसमें आप अगर Doping मिला दो यह अगर आप Doping कर दो तो Extransic Semiconductor हो जाता है अब Question यह कि Pure Semiconductor तो था कुछ मिलाने की जरुबत क्यों पड़ी तो हम इसा बात करते हैं पतां चली की प्रूर्डर्ट की बात नहीं कर रहा था तो पहला माइन में कोई भी एलेक्ट्रानी से एलेक्टरिकल की स्टुट्वेंट को जब सेमिकंडुक्टर की बात करता तो उसके माइन का पहला कुश्य होना जीए कि what is the use of extensive semiconductor, जब pure चीज़े हर जगा दुनिया में pure दिगी बात करते, अगर हम आपा pure चीज़े तो हम impure क्यों बनाएंगे, तो पहला चीज़े कि what is the purpose of doping, तो आपको लिखना चीए कि doping increases the conductivity of material, doping increases the conductivity of material, that means, conductivity of extensive semiconductor is higher than interesting semiconductor, यहाँ से start होती, basic story, क्या बला मैं, doping increases the conductivity of material, doping increases the conductivity of material, that means, conductivity of extensive semiconductor is higher than intrinsic semiconductor, तभी तो हम एक extensive semiconductor बनाया होंगे, तो आप simple साइस statement था, कि doping increases the conductivity of material, that means, conductivity of extensive semiconductor is higher than intrinsic semiconductor, मत्तब, conductivity किसकी ज़्यादा होती है, conductivity जो होता है, वो extensive semiconductor की ज़्यादा होती है, compared to intrinsic semiconductor, इसलिए हम doping करते हैं, तो क्यों करते हैं, तो क्यों करते हैं, यह तो हो गया पहला point, तो purpose हमको समझ आ गया, यह हमको आ गया purpose, पास doping के करने से conductivity कैसे परती है, तो फिर तो, in-depth अभी conductivity के अंदर जाना पर रहा है, कि conductivity कैसे increase करती है, पूरा ADC फिर तो इस्टार्ट है, आपको क्याट्या पता होना ची इंपॉटेंट है, एक तो पता चल गया यह, जब मैं doping की बात करता हूं, तो doping जो होता है, यह दो तरीके से होता है, एक होता है low level doping, low level doping, और एक होता हाई level doping, low level doping होता है, वन देस्टो, तैन देस्ट पार एट, और हाई level doping होता है, वन देस्टो, तैन देस्टो, तैन देस्टो, त्री, यह जो वन देस्टो है, यह वन मतलब, वन impure rate अब, यह वन डोपेंट लिखते देगे, और हो, यह वन, डोपेंट, और यह 10 देस्ट पार 8 जो है, यह 10 देस्ट पार 8, pure semiconductor, यह, इसमें जो 1 है, यह one डोपेंट, और यह 1000, जो है, वो pure semiconductor, item से, यह, जितने भी, बेसिक जो fabrication, दीकेशन जितने हम डिजयाइनिंग करते हैं इसमाई लिवल डोपिंग बेस होते हैं इसमें ग्यशामपल नहीं पर दोप्रती सब्सक्राइब करते हैं दोपिंग अगर थोड़ से भी गवड़ा गई तो इस मटेल का बिहेवियर चेंज हो जाएगा अगर जिसको मिलाएंगे जिस एटम को जिसको मिलाने वाले वह दोपिंग तो दोटम से एक डोपिंग है उस पुरा प्रोसेस कहना जिसमें कि आप एक intrinsic को extensive में convert करते हैं जो मिलाते उसको बोलते डोपेंट क्या जो मिलाते उसको क्या बोलते डोपेंट ठीक है अब अगर आपको chemistry की बात की जाए chemistry तो आप पढ़े होंगे मतलब 11-12 की समय में chemistry में chemistry जब हम पढ़ते थे कई लोगा favorite subject होगा कई लोगा chemistry बिल्क और एक होता है आपके पाफ फिप्त गुरूप पिरियोडिक टेबल की बात करते हैं आपके स्मॉडन पिरियोडिक टेबल इस्टोरी कैसे start होती है बड़ा important जब third group आपके पास होता था तो third group में आप लिखते थे एक बोरान होता था आपके पास एक aluminium ये गेलियम एक इंड इस सब का जो वैलेंस इलेक्टोर्न सेना थी है इसलिए थार्ड ग्रूप में रखे रहते थे इसमें जो होता था आपके पास 2,3 ये 2,8,3 ये 2,8,18,3 इससे आपके लिखते थे इलेक्टोर्न पिरिशन इसको को लिखना है तो 1 is 2,2 is 2 and 2p1 तो लिखना है तो 1 is 2,2 is 2 and 2p1 आपके पास 3 है इसलिए इसको थार्ड ग्रूप में रखा गया था ये नंबर आप वैलेंस इलेक्टोर्न जो है आपके पास लास ओर्ड में जो एलेक्टोर्न से थी है ये बोरान होचा अलुम्नियम होचा गेलियम होचा इंडियम होचा थेलियम ये थार्ड ग्रूप के अ प्सिलीकाहन होता गारा स्जस्री करना सब्स्रांश करफेंगा एक सेसेनी पुर्वित्स में करना गी एक सम inject के पानले प्सकाइब अब हुँ ऑर इसको होते जो आपके पास पीटिन बोल्ते थे यह 284, नमबरा वैलेंस लिटाम 4 होते हैं सिलिकॉन में, जर्मनियम में 2818 4, यह सब आपके पास elements हैं और पूरा electronic configuration नहीं लिख रहा हूँ, आपको लगएगा कि सब chemistry याद कर लिए आप, तो ठीक है लिख भी सकता हूँ हाँ, तो यह आपके पास है यह 5th group के elements है, अब elements को मैं क्यों लिखा है, यह देखना बड़ा है, इंट्रस्टिंग होगा ऐसे तो लिखा नहीं होगा कि, ऐसे यार मैं को भूत पताय करके, इसलिए तो ले लिखा होगा ठीक है, देखना आपके पास, इसलिए मैं बोड़ों कि कोई भी चीज़ जब आप स्टार्ट करते हो, तो हमारी स्टोरी बहुत इंपॉर्टन है, हम चाहते क्या है, आपके क्या रहे है, और कहां कहां पर क्या क्या चीज़े यूज होती है जब मैं फिट ग्रूप element की बात कर रहा है, तो स्ट्रव मैं उलता हूँज होता था, यह जिक से लिए टरोयज का होना था तो जर्ल्ल मैं 10 Č 4 जो पना माशुटव जो करना था, 1 चाहता हूँज होता था मैं अश तो फिरश ए व्लेट्टों होता है, यह समि describesा, यह जरुज होता है इसकी value 51 है और इसकी value 83 है यह यह के लिखो आपके पास periodic table जो आप 11,12 के समय में पढ़ते था inorganic chemistry में Physical, Inorganic और Agnick थीन पार्ट में divided होते थी ऑग्निक समझ आया निया, आता तो फिर अपनी यहां नहीं होता है, ऑग्निक तो समझ नहीं होता था न, फिजिकल थोड़ा आता था थोड़ा थोड़ा याद होता था, प्रकेटरी देखें सेद हो न, आप लोग, आपके पास सेंधिंडक्टर को बुला गया है, यहां से तो इसका मतब है कि आपके से मतेरियल जो की नमबर आफ वैलेंस इलेक्रों जो आपके पास फोर्थ है तो फोर्थ ग्रूप के ऐलिमेंट को आप सेमिकंड़क्टर बोलते हो तो लेकिंटर स्टिंग बात है कि जब फोर्थ ग्रूप के element को आप semiconductor बोलते हो तो semiconductor के नाम पे आप अपनी जिंदगी में सिर्फ germanium और silicon के सीवा कुछ नहीं सुने अपनी जिंदगी में आप germanium और silicon के सीवा कुछ नहीं सुने तो question यहां सहराईस होता है कि semiconductor की जब भी बात होती है तो आप भी नहीं सुने और कोई बोला भी नहीं ऐसा क्यों हुआ यहां से बात ही स्टार्ट होती है जब कि germanium और silicon दोनों में number of balance electron 4 है तो semiconductor तो है लेकिन फिर बाकि जितने elements है सभी semiconductor है जितने भी 4th group elements में है तो जब सभी semiconductor है तो germanium और silicon इतना dominant कैसे कर गया कि बाकी के कभी बात ही नहीं हुई ना कभी carbon की बात हुई ना कभी तीन की बात हुई जिसको आप symbolic notation Greek में SN लिखते हो या फिर लीड की बात हुई जिसको आप PB बोलते है तो बात करते हैं अभी पस सबसे important चीज़ कि last में जो लिखा हुआ आपकी पास semiconductor में SN जो लिखा हुआ है electronic on-p50 और यह जो lead लिखा हुआ आपकी पास PB 82 यह बहुत ज़्यादा costly आपकी पास इसलिए होते हैं आपकी पास क्योंकि earth crust में इसकी availability बड़ी कम है इसको यूश करना बहुत ज़्यादा costly होगा तो यह discussion के पार्ट से hurt गया earth crust में जो availability वाला जो पार्ट था वो बहुत ही कम availability तो cost भी बढ़ गया जिसकी कमी होगी उसकी तो cost बढ़ी जाएगी नहीं बढ़ जाएगी diamond अगर बहुत होता तो diamond कि आपने से ऐसे ball diamond ही फेकते है नहीं ग्लास ही तो है और के नहीं है तो जिसकी भी कमी होती है उसका importance बढ़ जाते है तो SN और PB आपके पास यह costly क्योंकि earth crust में availability कम है लेकिन question जब हम यह बात करते हैं तो same time पे question आता है इसका carbon तो हर जगा है और उसकी availability भी बहुत जाते है जर्मनियम सिलिकॉन से तो carbon तो फिर अगर यह earth crust में अगर इसकी कमी availability कम है तो यह तो reasoning सही है कि cost wise तो बहुत जादा होगा इसका use होगा लेकिन सर कारवन जो है वो तो अर्थ-क्रेस में बहुत available है तो अब बचे आपके पास तीन चीजे क्या के बचे आपके आपके पास जो अर्थ-क्रेस में available है कारवन बचा इस सिलिकॉन बचा और जर्मनियम बचा बचे तीन है यह कोटा फेक्ट्री में अगर आपको थोड़ा बुद करता है लेकिन अपन जो इंड़क्टर वो काम करता था इस पेशल केस में वह तो इंपोर्टेंड यह देखो अभी लोग तुरंद बोले इसका मतलब है कि हमारा हमारा इंट्रेस किन चीज़े में देख तुरंद रिप्लाई आ गया जिसको हिंदी में आप बात बोलते हैं नहीं तो केमिस्ट्री तो इसी के अरॉंड घूंती है इसे का मजाग भी बनाया गया अरे कोट अफेक्ट्री में इसी बात पी तो रखा गया था था न कि केमिस्ट्री में तो यह से रह दाए है ये और कीए सीमि कशनों और हरां आपके पास जर्मियां में अर्विलिबिलीटी एकृब्स सेमिकंडूकर है कि ऐस्ए में लेकर यह जा झाल रागा के 58 को इतनी वाथी है फोर्थ element हो तो भषय की कारवार नहीं है लेकिन अब होता क्या है ठ्वाइन सुझीक हो को कि जब हम बात करते इनकी इनको अप्ना क्लीन की बात करते हैं तो इसके एनर्जी गताएप बात कर देता हूं चीज को समको देखना कि हमको क्या पता होना चीज उस तरीके से बता हो में सब करें कर लिए इसको पता होना है सब कुछ मतलब एसा चीज नहीं की यह सब सब कभी काम नहीं आएगा आप सोचे थे कभी कि फिर से वापस आए गए नहीं सोचे थे ऐसी बहुत सारी चीज जो आज चल रहे आपको नहीं पता कि कब काम आने वाला कि मैं बुर्णों कि देखो तीन चीज है कि एक है आपके पास इसके बार में थोड़ा सा कम आइडिया होगा आपके पास यह यह conduction band होता है यह valence band होता है उसके बीच का जो होता है यह energy gave होता है और energy gave की value EC minus EV होता है और यह approximately 6 electron volt होता है यह जो carbon C6 है और इसको आप बोलते हो कि यह behave करता है इसे insulator की समग यह energy gave लिखा है यह carbon का बना है यह पुरा energy band है उसका lowest level conduction EC होता है और यह भी पुरा energy band है जिसका highest energy level EV होता है यह electron वाले यह सब परते है मोद देर तक यह सब बात यह करते है अभी हम जाद देर तक बात नहीं करें तो फिर आपको लगेगा की यह 0.72 electron volt लिख रहा हूँ यह germanium का लिख रहा हूँ लगबख 300 degree Kelvin पे यह germanium का energy gap लिख रहा हूँ और एक और energy band diagram बना यह EC लिख रहा हूँ और यह EV लिख रहा हूँ यह का energy gap energy की भुज़ताब आपके लिए नया atom लगबख 1.1 electron volt के आसपास होता 300 degree Kelvin पे वैसे तो 0 degree Kelvin पे 1.21 electron volt होता है आपके पास तो यह हो गया आपके पास silicon का 300 degree Kelvin पे रूम टेंपरेचर पे यह लिखा हूँ अब यहां देखेगा energy gap को अगर मैं define करूं कि energy gap क्या होता है क्योंकि energy gap आपके लिए नया atom है तो energy gap 10-15 seconds में energy gap लिख लेते हैं ऐसा नहीं होना चीए कि कुछ लिखी हो और हम सोचे कि कुछ तो होता था वह तो कि मैंको पता है कि electrical explain के अपने limitation क्या है क्या उसको पता है क्या उसको नहीं पता है और क्या उसको पता होना चीए कि तीन फिगर बनाया हम ना अब बनाते हैं नहीं है तो भी definition दो लिखो के बाद में बन जाएको अब बनानड़ और हम पता है energy gap is defined as the amount of energy the amount of energy which is required energy gap is defined as the amount of energy which is required for jump the valence electron energy from valence band to conduction band which is required for jump the valence electron from valence band to conduction band from valence band to conduction band यह वो amount of energy है जो किसी valence electron को free electron में convert करने के लिए चीए होता है जिसको आप बोलते है valence band से जो jump करके यह सब पढ़ते हैं electronics वाले EDC में यही सब पढ़ते हैं वो सकता 10 दिन तक यह सब पढ़ते रहते हों यह valence band है, यहाँ पर आपके पास है यहाँ से जो electrons यहाँ तक पहुच जाएंगे वो free electron करने हो जाएंगे और क्या पढ़ते है, electrons इस इस तो पढ़ते रहते हैं दिखता तो कुझ है नहीं अब electrons किसे दिखाए तो यहाँ से जो electrons है तो हम दो बड़ा simple लिखे कि एक valence electron को जो valence band में पढ़ा होगा उसको conduction band टक लिख tampे जिएतने energy चीए होती है उसको बोलते energy गे क्योंकि यह gap है न यह जितना ज़ादा होगा उतना의 energy जादा कि requirement होगी जितना ज़ादा होगा उतना ज़ादा कि requirement होगी तो एक valence electron को free electron में convert करने के लिए जो energy चाहिए क्योंकि वो last orbit में रखा है उस वहाँ से निकल के फ्री लेक्टॉंस बने उसके लिए जितनी energy चाहिए वहाँ से निकलने के लिए उसी को बोलते है energy gap तो एक simple सा definition लिख दिए अब इससे समझ ही आया इससे समझ ही आया कि जो आपका energy gap होता यह easy पताए है इनंवर्ष्टी प्रोपॉश्टनल टूं कंड़क्टिविटी होता है energy gap जो होता है वो इन्वर्ष्टी प्रोपॉश्टनल टूं कंड़क्टीवी होता है जितना कम अमाउंट आपका energy cheeur हैगा एक वेलेंस बैंड से जंप करवाने के लिए उतने conductivity ज़्यादा होगा क्योंकि उतने कम amount में आपके पास फ्ली electron में convert हुजाएगा तो energy gap is inversely proportional to conductivity ज़्यादा है ध्यान से अगर आप देखो कि तो पता है energy gap का order कितना है energy gap carbon का सबसे ज़्यादा है उसके बाद energy gap जो है वो silicon जो 14 है उसका ज़्यादा है और सबसे कम किसका energy gap germanium 32 का यह energy gap अगर यह energy gap का order है energy gap 6 लेकता हूँ आसपास है आपको लग रोका 60 तो नहीं वो बहुत बड़ा number है जब आप EDC पढ़ते हो तो अगर यह energy gap का order है तो बताद conductivity जो होगा आपके पास T6 यह conductivity सबसे less होगा conductivity जो होगा आपके पास सबसे ज़्यादा किसकी conductivity होगी इन सब में germnium की पता आपके पास तो जो exceptional जो आप पार बोलते हैं उसमें carbon आता है कि carbon semiconductor के समान behavior नहीं करता है यह behavior करने लगता insulator इसको बहुत high amount की energy चीए रहती है एक free electron के conversion के लिए तो वो exceptional जो बोलते हैं यह उस पार्ट से हट जाता है यसलिए carbon आपके उसमें किता भी available है उसकी conductivity कम है कि वो हमारे discussion के पार्ट से हट गया तो बचे दो क्या क्या जर्मिनियम और silicon जब जर्मिनियम और silicon बचे तो फिर अगे इन कोशन आराइस होता है के मिस्टी में कोशें भूद बनते हैं कि सर जर्मिनियम और silicon में से conductivity किसकी ज़्याद है बताओ अरे अब यह देख रहे हो लिखे ही तो है किसकी conductivity ज़्याद है जर्मिनियम की लेकिन उसके बाद भी आप पूरे पावलत आने इसमें जर्मिनियम वाइड आप पूरी बुक में ढूण लो 400 पेज की बुक में जर्मिनियम मिलेगा नहीं दस बुक ढूण लो दसो में जर्मिनियम वाइड नहीं मिलेगा आपको तो वाई silicon is preferred over जर्मिनियम यहाँ तो conductivity जाद है अरे यहां तो conductivity ज़्यादा है तो हमारा question अराइस होता है कि why silicon is preferred over germanium? Question mark Why silicon is preferred over germanium? जबकि हम तो बोल दे है conductivity ज़्यादा है energy की कमें सही बात भी है अब question यहां सो हता है कि भी power times में तो आप germanium कभी यूजी नहीं करते हो हर जगा silicon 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 नहीं यूज करते हो हमारा question जो हुआ कि why silicon is preferred over germanium question mark डाल दो Why silicon is preferred over germanium? यह question mark जब हम ऐसा बोल रहे हो तो silicon के बहुत advantage होंगे अब हमको ना पता होता हमारी problem है हमारा ना पता होता हमारी problem है अगर हम उतको इतना ज़्यादा यूज करते है तो बहुत ही ज़्यादा favorable होता होगा हम तो एक point में अभी सुरिफ energy gap और conductivity है हम तो सिर्फ एक ही point में है ना किस बात पर energy gap और conductivity और नो ज़्यादा ज़्यादा है germanium की कोई बात ही नहीं है लेकिन हम बोल रहे कि क्यों फिर हम germanium यूज नहीं करते है तो फिर कोशन यह आता है कि अगर मैं इस point पे अगर जाता हूं तो parameters लिख दिया मैं germanium लिख दिया और यह silicon लिख दिया यह पहला point लिख रहा हूं कि thermal limit जो temperature with extent की capability होती है लगबख 100 degree centigrade की आस-पास होता हूं यह 200 degree centigrade की आस-पास होता है thermal limit हाई होती है silicon की जादा with extent जादा आपके पास जादा temperature तक hold कर सकता है वो with extent कर सकता है तो जो thermal capability जो thermal limit यह और silicon की जादा है अगर मैं बोलूँ कि वोल्टेज जो रेटिंग होता है, वोल्टेज रेटिंग, पता है जर्मनियम की कम, सिलिकॉन की हाई है, जो करेंट रेटिंग होता है, क्योंकि हमको रिवाइस की बात करना है, तो माले रेटिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती ही पॉल्टाइंस में, currently じゃ yeah वोल्टेज और करेड रेंटिंग अगर की ज्यादा है तो फिर तो पावर रेंटिंग कोई बात ही नहीं है इसकी लोग गी अर्व कि बहुत जज़्डा हाई होगी तो पावर रेटिंग बाइस, वोल्टेज रेटिंग बाइस, करेर रेटिंग बाइस, थर्मल लिमिट बाइस, सब सिलिकॉन इस प्रिफेबल और इवन अगर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात कर दिये जाए कि एवलेबिलिटी इन आर्थ क्रस्ट वो भी जर्मियम और सिलिकॉन की नंपेर में, कार्वन तो चला जा चुका है ने तो कार्वन डोमिनेट कर रहा है वो भी इसकी लो और इसकी हाई है तो सिलिकॉन की जो एवलेबिलिटी जाद है अर्थ क्रस्ट में बाकी चीज तो है आपके पास जितनी भी चाहिए आपको एक पावल टानिक्स में आपको जितना भी चाहिए हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है वोल्टेज करेंट पावर रेटिंग सिलिकॉन जो है वो डोमिनेट करना चालू कर देता है एक ही पॉइंट आपके पास की कंड़क्ट्वीटी इसकी थोड़ी कम थी एक ही पॉइंट आपके पास की कंड़क्ट्वीटी थोड़ी कम थी जब हो किसी पसे पिर बंदो क्या रिये कि इसे कैसे हो रहे हैं तो पैक्ट्री नए वाले पर्चिस करने लिए तो प्रक्ट्री दिस्चार्ज जाड़े समझे तो केस्ट लोगा कि दालग चला गया है तो मैं क्या बूलने जाता है डालग हां मैं बूलने जाता था कि जब हम किसी को सिलेक्ट करते अपनी लाइफ के लिए तो हम ज्यादा से ज्यादा पॉजिटी पॉइंट जमा करते हैं एक नजर में तो कोई भी अच्छा लग सकता है वो था जर्वनियम यहां देखे हो आपके पास यहां देखे हो तो यहां पर देखो फीचर वाइस देखों क्या आपके पास सिलिकोन जो हो वो क्यों प्रिफेबल है क्यों प्रिफेबल है सब कुछ इसके पास ज्यादा है तर वैल्यूस इसके पास ज्यादा है था पावलटर इसके पास इसके पास यहां श्याद है कि अब लोगों मज़ा रहे हैं ना कि बोड तो नहीं हो रहे हैं नहीं न थी कि अब समझें क्यों बोला कि मैं मैं सूच की बढ़ा रहा हूं कि लास्ट बार ही पढ़ा रहा हूं इसलिए पूरा पूरा ट्राइ कर रहा हूं कि आपको पूरी चीजे पता हो हर वो चीज पता हो जो बुक में भी नहीं लिखी पावल्टाइंस की अब यह तो लिखा नहीं होगा केमिस्टिक यो लिखेंगे लोग नहीं कि यसी बुसकि मेरा तरीका लाग है मेरा जो तरीका है वो एकदम करेंगे और मैं विन तब करूंगा जब आप बोल दूगे कि पावल्टाइंस जो है आपको नेटवर्क कंट्रोल और एनलोग सर्कीट से इंट्रस्टिंग भी ज्यादा अच्छा लगा और इजी भी ज्यादा लगा यह मेरा विन होगा तो देखते है अब हम बोलते कि जब सेमिकंडक्टर लिखे था हम बोले दो टाइब के सेमिकंडक्टर होते है एक पी और एक इंपियोर जैट मिंद एंट्रेंजिक और एक्स्टेंसिंग अब मैं दालता हूँ extensive semiconductor देखिएगा जानने से पहले हम दो यह अला पोर्शन कवर करते हैं अगर मैं extensive semiconductor की बात कर दो extensive semiconductor पता extensive semiconductor में दो होते हैं आपके पास एक p-type semiconductor होता है और एक n-type semiconductor होता है एक n-type semiconductor एक p-type semiconductor और एक n-type semiconductor यहां पर जो पी जो terminology होता है कि p-type semiconductor में पी क्या है जो पी जो दिखर आपके पास यह होता है positive type semiconductor अगर p-termology की बात की जाए तो पी क्या है तो positive पी मत्ताब positive और यहां पर एन जो है वह negative अब आपको यह भी लग रहा होगा कि सरूप पीरोडिक टेबल फूर्थी ग्रूप बना देते हैं लेकिन आप फ़र्ड भी बनाएं फिप भी बनाएं फुल नॉलेज अपना दिखाए इदे फूर्थ बना देते हैं बताना तो आपको semiconductor ही था नहीं ऐसा नहीं था जब हम p-type semiconductor की बात करते यह तो semiconductor में जो हम doping एड़ करते वह थर्ड ग्रूप यह doping होता है यह जो doping आपके पास एड़ करते हो थर्ड ग्रूप का doping और जो anti semiconductor बनता है इसमें pure semiconductor में आप जो एड़ करते हो फिप्ट ग्रूप डूप होता है यह इसका अब जो middle में जो semiconductor था अगर वो left वाले से combine करेगा तो एक positive type का semiconductor बनता है और right वाला बनता फिप्ट ग्रूप टेवल की according बात की जाए तो वो बनेगा आपके पास एक anti semiconductor यह अब p-type semiconductor बनाना आपके पास third group का आपके पास doping ए third group में आपके पास जैसे बोरा ता यह गेलियम था तो मैं ले लिया यह गेलियम इसमें वैलेंस एलेक्ट्राण जो है वह थ्री है वाट टू और ए थ्री है यह ए यह वैलेंस एलेक्ट्राण ले लियां अब क्या होता है जो crystalline structure होता है क्योंकि हम in-depth में तो अभी ADC की बात नहीं कर रहे है क्योंकि ADC तो इसके साथ जो सिलिकॉन जो मैं यूज कर रहा है आपके पास क्यूंति प्यूर सेमिकंड़क्टर है तो जो सिलिकॉन लिया है इसमें नंबर आप वैलेंस सिलिकॉन फूर है यह आपके पास इधर भी बनेगा चारो सेट 1,2,3,4 ऐसा साब बन पे जाएगा यह और यहाँ पर आपके पास यह सिलिकॉन का लिया है अब होता कि आपके पास कि जब हम पॉर्म करते हैं तो यह एक वैलेंस बेंड बना यह कम्पलीट आपके पास मतलब वही कोवेलेंट बॉन फॉर्म हुआ यह कम्पलीट को कोवेलेंट बॉन बना क्योंकि इसमें मिसिंग है आपके पास यह इसको बोलते हैं हम इनकम्पलीट कोवेलेंट बॉन इनकम्पलीट कोवेलेंट बॉन इनकम्पलीट कोवेलेंट बॉन और जित्ते भी यह सब आपके पास कम्पलीट कोवेलेंट बॉन इसका अगर मैं एक गेलियम एटम एडि करूंगा तो एक incomplete तो बनता है एक गेलियम एटम के एड़् करने से एक incomplete kovalent bond अब यह जो incomplete kovalent bond इसको complete करने के लिए अगर मैं बोलों कि इसको लेना है किसी से यह तो यह आफ की पास पूसर है और ए नही 89 होगा कभी लोग ऐसा बिदी इसको बोलते acceptor ions acceptor ions यह किसी दुसरे से लेगा आपके पास तभी यह complete हो सकते है इस bond को complete करना है किसी से आप उधारी ले ले लिए लिए minus लिका होगा इस bond को complete करने के लिए क्यां interesting story के है क्या है क्या हम हम बत्लम नहीं क üzere इंट्रेस्टिंग क्या है कि आपको अगर मैं पीटाइड सेमिकंडक्टर की बात कर हो तो पहले तो मैं पता हो कि फ़र्ड गृूप का एलिमेंट्स एड होगा एक प्योर सेमिकंडक्टर है सेमिकंडक्टर मतलब सिलिकॉन जर्मनियम तो सिलिकॉन ले लिया फिलिकॉन के नमवरा वैलेंस एलेक्टान 4 है बागे पुरा स्ट्रक्चर है आगे का इधर हूँ आज बाजू का कुछ नहीं बनाया हूँ एक गेलियम एटम को लिया इसका मतलब है कि अगर वन गेलियम एटम आप अगर ले रहे हो इसका मतलब पता आप तर्मलोजी देना चालू करते होल तो जब भी आप वन गेलियम एटम एट कर रहे हैं तो वन होल और वन एक्सेप्टर आयन से आपके पास नेगेटिक क्यों बोले क्योंकि किसी दूसरे से ले रहा तभी कम्प्लीट हो सकता है इसका तब अगर मैं 100 गेलियम एटम एट कर रहा हूँ ऐसे डोपेंड तो 100 होल क्रियेट होंगे क्योंकि 100 इंकम्प्लीट कोवेलेंट बनेंगे और सेम टाइम पर आपके 100 एक्सेप्टर आयन से होंगे अगर मैं 10 देब पर 6 गेलियम एटममेट कर लूँ तो वो 10 देब पर 6 होल क्रियेट होंगे और 10 देब पर 6 एक्सेप्टर आयनस होंगे आपके पास P-type semiconductor electrically क्या होता है तो P-type semiconductor electrically neutral होता है लोग बोलते P-type positive होता है इलेक्टिकली न्यूटलिस्टी होता है क्योंकि जितना आपकी पास जो होल होल का जो चार्ज होता है पॉजिटी होता है लेकिन सेम ताइम पर नेगेटिव आइंस भी क्रेट होए तो जितने होल्स क्रेट होंगे उतने ही नेगेटिव आइंस क्रेट होंगे जब भी आप एक P-type semiconductor form कर रहे हैं तो why P-type? क्योंकि जो whole है इसको positive charge माना लिया है Mobile Mobile मतलब यह move कर सकते हैं यह और acceptor ions होते हैं वो immobile ions होते हैं Immobile ions तो जो मैं P-type semiconductor की बात कर रहा हूँ तो क्या हुआ एक gallium atom लिया मैं जिसमें 3rd आपके पास 3 balance electron थे यह बनाया मैं और incomplete covalent bond found हुआ इसका मतलब है कि आपका एक acceptor ions लोगे Y acceptor क्योंकि इसको complete करने के लिए चाहिए एक gallium atom atom कर रहे हैं तो one acceptor ions की जर्रत पड़ेगी ऐसे लिखो ऐसे लिखो और incomplete covalent bond को आप whole बोलते हैं positive charge आपके पास थी mobile से होते है यह वह आपके पास T type ठीक है पांच मिनट के अंदर में चीज़े और ज्यादा clear कर लेंगे अराम से बनाते जाना और सुनते जाना जब मैं N type बोल रहा हूं तो मैं को पता है कि pentavalent impurity है चा नाट्रिजन फास्पोरस हो arsenic हो antimony हो बिस्मीथ हो तो मैं सपोस करो antimony ले ले लेता हूं sb ले ले लेता हूं यह हमें बोल रहा हूं कि मैं पास number of valence electron जो हो 5 है तो ठीक है तो जिसका crystalline structure होता है वहां तो कोई problem नहीं है और फिर आपके पास यहां ले लिया है 5 है 4 यह ले लिया crystalline structure में 5 वा यह ले लिया क्या यूश किया था हम इसमें red color यूश किया था silicon के लिए तो मैं बोल रहा हूं कि क्या हुआ यह silicon यह आपके पास हुआ यह covalent bond form किया यह silicon ने यह covalent bond form किया यह silicon ने यह covalent bond form किया यह silicon नम्रह valence electrons 4 होते हैं और बना हुआ जब भी आप pentavalent impurity add करोगे तो आपके लिए यहां हमेसे एक बच जाएगा one, three electrons बच गया वहां कम था यहां बच गया one free electron और यह किसी को हम donate कर सकते हैं क्योंकि free electron से जिसको जरुवत हो कि उसको दे देंगे जिसको बुलते हो one donor आए इसलिए इसको लिखते है nd plus y plus क्योंकि हम donate कर सकते है ठीक है plus sign आपके पास that means order donation अब बुलेंस में देखे हो डॉक्तर लोग की कार में देखे हो हर जगा देखे हो लोग खुद मानते कि हम donate करते है ऐसा वो उतले ते बट फिर भी तो मैं वह हो रहा हूं कि देखो आपके पास है donor आयन से one free electrons मनेगा इसका मतलब यह हुआ कि जब भी आप फिर्ट ग्रूप का एक element वन एंटी मनी elements अगर मैं धोपेंट यूज़ कर रहा हूँ तो वन फ्रिलेक्टॉन बना वन फ्रिलेक्टॉन सुवा प्लस वन डोना रायन सुवा ठीक है अगर मैं 1000 एंटी मनी elements अगर atoms अगर add कर रहा हूँ दोपेंट के लिए तो 1000 फिर इलेक्टॉन बनेंगे और 1000 दोना रायन सुवा यह यह मतलब होता है इसलिए जब आप तो इलेक्टॉन वाले हो नहीं तो पी और एंट टाइप जो सेमिकंड़क्ट होते हैं वो इलेक्टिकल ही क्या होते हैं इलेक्टिकल ही नूटल होते हैं पॉजेटी और नेगेटी नहीं होते हैं कब वरन हमको अपनी स्ट्पक एंटीप में क्या होता है प्रिंभ इतनी निम बात कि थचे Sverige है तो प्रक्रिया.. इतना स्चास कलाना तो इतना बेसिक अइडिया और ब्रफोड़ा सा कानल आ tangible भी अलग स्टाइल जितने हमको जरुआते फाल टाइंस के लिए अधर में कुछ important point लिखना चालू करूँ कुछ key point लिखना हूँ इसे भी बेस जिता बोर्ड में लिखा हुआ तो पहला key point पहला key point पहला key point इन P type semiconductor इन P type semiconductor कॉमा holes support the flow of current इन P type semiconductor holes support the flow of current इन P type semiconductor पहला key point जैसे मैं कुछ key point या कुछ extra बाते करता हूँ और आप board में जो चीजे लिखी है उसको अगर आप note नहीं किये तो उसको break कर दे क्योंकि वो तो लिखे ही है ना कहां जाएगा फिर आप statement लिखे और फिर जो बीच की जगा मिले फिर वापस जाके लिखना चालो कर रहे है ऐसा combination खेलना चीए ठेक है तो मैं बोला कि क्या है पहला क्या बोला इन P type semiconductor hole support the flow of current second point इन N type semiconductor electron support the flow of current in P type semiconductor hole support the flow of current in N type semiconductor in N type semiconductor electron support the flow of current electron support the flow of current तो P type में hole support करते हैं N type में electron support करते हैं electron से हमारे पास जब भी हम करेंगे फिले अन्पर बच जाएगा क्यूक्कि सिलिकॉन में तो चारी है और हमारे पास यहां पे 5 है pentavalent है आपके पास है doping एक extra हमारे पास ठीक है third point immobile ions immobile ions, in bracket donor and acceptors, immobile ions, immobile ions, in bracket donor and acceptors, bracket close, do not support the flow of current, immobile ions, do not support the flow of current, immobile ions, do not support the flow of current, immobile ions, do not support the flow of current, next point, immobile ions are responsible for formation of depletion width, immobile ions are responsible, immobile ions are responsible for formation of depletion width, immobile ions are responsible for formation of depletion width, immobile ions are responsible for formation, of depletion width. Next point. Depletion width is responsible for potential barrier. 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 Next point. Potential barrier opposes the flow of current from P to N or N to P. Potential barrier opposes the flow of current from P to N or N to P. Potential barrier opposes the flow of current from P to N or N to P. This point. This point is important for all terms. All terms are important for all terms. This point is important for all terms. This point is not possible for all terms. यह तो टू टम्ला डिवाइस से अनोड है यह आपकी पास कैठोड है यह करेंट आपकी पास फ्लोड है इस वह डायोट लापी एंजंग से डायोट सिंबॉलिक नोटेशन अगर मैं नॉमल अगर पी एंजंग से यह पी है और क्या है यह एन है देखेगा रहां से पिर आपको समझाएगा कि मैं क्यों सेमिकंडक्टर से स्टार्ट किया अगर मैं बोलू की PN ये PN जंग समना है पता P वाले साइड में क्या होता है ये P है और ये N ये ये P में ना acceptor ions होते हैं ये acceptor ions बना रहा हूं negative ions ये होते हैं ना P में होते हैं और N में donor ions होते है plus मतलब donor ions ये दो दो layer बना दिया और ये जो ये ने आपके पास ये ये डवलू है इसको बोलते है डिप्लीशन विट्थ डवलू क्या है डिप्लीशन विट्थ और यहाँ पे आपके पास ये जंग्सन का potential जिसको आप भी नॉट बोल देते क्योंकि बाइसिक नहीं है। अब क्या पी टाइप जो होता है पी टाइप जो होता है हम बोले की पी टाइप कैसे बनाता है। में भूले जब भी आप ट्राइविलेंड इंप्रिटी अट करते मताब थ्री वेलेंड इंप्रिट्राइड यूज करतेएं इसलिक। एक की कमी होती है उसलिए हम एकसेट राइंस बोले जब भी हम ऐसा करते हैं फूल बन जाता है क्योंकि कि incomplete covalent bond, covalent bond एक बज गया था जो complete नहीं था, यहां सब complete थे, इलेक्टोंस फ्रीटा इन टाइप में, यहां covalent की complete होने की बात ही नहीं थी, यहां सब complete टे और एक extra था, वहाँ पे एक बज गया था जिसको आप hole बोले, इसका मतलब पी टाइप को अगर मैं रिप्रेजेंट करना है, तो पी टाइप में कैसे बना रहा हूँ, यहां को holes बना है, अभी थोड़ दे नोट नहीं करना है तो भी चलेगा, यहां को holes बना है, अब का size same रखना, ऐसा नहीं क्या लगाला size की holes, यह holes बना है, यह से holes बना है, ऐसे कुछ holes बना लिए, लेकिन acceptor ions negative होते है, electrically neutral होता है, मतलब से जितने holes बना होगे, उसके बाजू में, उसके नीचे acceptor ions भी बना दो, वोई लिखाता हमें वहाँ पर, एक हजार अगर hole होंगे, तो एक हजार acceptor ions होंगे, होता है क्या है, समय नहीं कोसिस करना, अब n type होता है, n type में तो free electrons होंगे, n type में क्या होगा, free electrons होंगे, electrons को मैं ऐसे dot से रिपने कर रहा हूँ, क्यों होखे hole बना है, ऐसे dot पूरा, यह dot, ऐसे random, यह electrons बना दिया, free electrons, वो holes बना है था, ऐसे free electrons बना दिया, बुच्छे, अब जितने फिर electrons से उतते, क्या होना चीए, डोना राहे हैं, इसको बोलते, best representation, ऐसे चीज़े, बुक्स में नहीं रहती, चाहे वो EDC की बुक्क क्यों नहीं हो, इसलिए कई बार EDC को लोग तो लोग से टफ मानते, पेने कि चीज़े कुछ दिखती हैं, जैंको बता ही चल पाता है, तो यहां पर आपके पास मोबाइल आइंस नहीं होते हैं वो ट्रेपिंग वाले होते हैं हम सब तो हर चीज जिताप पड़ते हैं तो यहां चीज चान परकौँ से बाइंस तो 12 acceptor ions और 12 donor ions बचे जो की junction के पास से और उस region को क्या बोलते है अपन depletion वेट लाखो होल से लाखो acceptor ions एलेक्ट में लाखो electron से लाखो donor ions से कुछ होल सो electron recombine हो गए तो कोई बूल सकता कि सर यहाँ पे भी तो होल के साथ आपके पास negative ions हो सकते हैं पे लेक्टरॉन से साथ positive ions होते हैं तो यह तो होते ही है लेकिन discussion के पाट कोन कर रही है तो discussion जिनकी में कभी खतम ही नहीं होगा फिर तो math ही नहीं बन पाएगा electronic devices discussion ही start में हो पाएगा तो electronic devices ऐसे start होता है discussion सब internet story है तो electronic devices से start होता है कि हम मान लेते हैं कि जो carriers बचे भी है फिर minority carrier की भी बात करते है EDC में तो भी minority carrier की बात होती है हम तो करने वाले नहीं है तो मैं बोलो कि देखो यह आपके पास है और इन ही के कारण क्योंकि यह सिब ions बचे negative और positive उसके कारण जो बनाए potential barrier बना क्या बनाए है potential barrier अब आपके पास यहां पर current तभी फ्लोगा जब यह जो आयन से आपके पास यह depleted होंगे यहां से गाया वोंगे तब तक आपके पास यह poles इस साइड और electron इस साइड जब आपके पास महूँ करेंगे तभी current फ्लोगा तो अभी मैं बाइसिंग नहीं किया अभी एक normal pn junction बना दिया अभी क्या क्या बना है पता आपके पास डबलू क्या है डिपली समवेट यह junction potential है आपके पास वी नौट बना दिया क्या बना दिया हमें junction potential बना दिया ठीक है यह ions कभी भी holes के साथ और यह ions कभी भी electron के साथ नहीं बनते इसलिए लोग को story weak होते जाती क्योंकि चीज़ें जब कमी होगे तो story weak होगी पिर लोग को समझ ही नहीं आता है यह जो बना है यह कहां से आ गया पिर यह कम कैसे होंगे और जादा कैसे होंगे तो मैं तो थोड़ा साई टाइम ले रहा हो यह आपके पास बना अब मैं क्या करने वाला हूँ देदे प को positive दे दो, n को negative दे दे, कभी हम internal बात थोड़ी कि कि क्या होता है करके, byising का मतलब आपके पास हम थोड़ी कभी वैसा create कि हम तो बोलते थे, symbolic notion में देते थे, हमारा for bias मतलब क्या होता था, symbolic notion मैं इंटरनल स्टोरी की बात कर रहा हूँ अभी था क्या यही वाला चीज और पी और एन टाइप है अब क्या होता है बाइसिंग फॉर बाइस में होता है यहां से होल्स का सप्लाई होना बाइसिंग का मतलब होता है एक्सिस का होल्स का सप्लाई होना ये और इस साइट से क्या सप्लाई हो रहा है और यह हैं equus oxid वाउंस हो स죠 strings को नहीं एंप पूर से को रॉकने कई वाल खेए हुने को क्रॉस करते हैं इनको कोण रोकने वाल उसके साथ मिले होल्स इसके साथ मिले ओल्स इसके साथ मिले अब यह त्रशन पार्ट नहीं बचा है यह हाँ पर आपके पास यहाँ भी डोनर आइंस था यह डोनर आइंस एलेक्टरॉनos सब्लाई करी यह करakah रहे यहाँ से यहाँ से क्या सब्लाई कर रहे हैँ इल्लेक्टरों дорог Aus साथ दृल्ग के साथ इसके साथ इतनी आइडियाल बातit करते आपके Pac us उनिफिट होता है लेकिन अवा सेमिङए करेंगे तो बोला जाता है कि जब क्यों कि साथिन के साथ प Sixt Zarago Guide index है जाता है कि आपकें Saad 12 acceptor ions थे 12 आपके पास acceptor ions थे 12 donor ions थे उसके कारएं डिपलीशन विड़ बन रहा था अब आप 6 holes इस साइट से दिए पड़ी ही raw बाते करते 6 holes इस साइट से दिए ये holes थे already इसके पास holes और acceptor ions थे ये तो थे ना लाको holes acceptor ions जो 6 holes दिए वो घूमते हुए यहां तक पहुझ गए ये बज़े थे 12 इस 12 में से सबसे पहले जो सबसे पास में थे इस के पी के उन 6 को वो electrically neutral में convert कर दी और इधर से electron 6 गए तो electrically neutral में convert कर दी तो अब depletion width क्या हुआ पता आपको ये क्योंकि depletion width में तो यार mobile ions होते ही नहीं है तो अब depletion width ये हुआ पता है अब W की जगा W days हुआ अब potential barrier भी ये वाला हुआ ये तो बोला जाता है कि जब आप forward bias ये forward bias का figure है ये forward bias का figure है तो बोला जाता है कि forward bias में क्या होता है forward bias में जो number of immobile ions होते है immobile ions in W वो decrease हो गए depletion width में number of immobile ions decrease हो गए whole supply की यार वो electrical inutile हो गए depletion width छोटी हो गई तो number आप immobile ions अगर कम हो गए तो भी है depletion width भी तो decrease होगी और depletion width अगर decrease होगी तो जो intensity थी जो की ions के कारण थी potential barrier की वो भी कम हो गए तो effect आप forward bias क्या होता है पता है depletion width का कम होना Johnson potential का कम होना क्योंकि immobile ions का कम होना immobile ions कम हो गए तो space कम हो गया space कम हो गया तो intensity कम हो गए जो potential barrier की थी effect of forward bias यह सो क्या बोलते है effect of forward bias अब सुचों कि reverse bias में क्या होता है forward bias में अगर आप depletion width था उसके जो layer थे उसका एक layer खतम कर दिया आप ऐसे ही माले थे ideal बाते कर दे तो 12 थे 6-6 बचे अब depletion width थोड़ा कम हो गया तो intensity कम हो गी पहले 12 और 12-24 थे इधर negative 12 उधर positive 12 अब तो 6 side बचे उस side 6 बचे तो effect of forward bias एक electrical instrument को power times परते समय में पता होना चीए कि forward bias के मतलब क्या होता है holes का supply करना P side में और electrons का supply करना N side में the meaning of forward bias unlock circuit में तो हम ये बात नहीं कर सकते हैं electron circuit में तो हम हवा में उपर उपर बात करते हैं P को plus ते connect कर दिये N को minus ते connect कर दिये D को forward bias होगा और unlock circuit में क्या हो सकता है अंदर की बात तो होनी सकती थी अब सोचो reverse bias में आप सोचो कि क्या होता होगा reverse bias में क्या होता होगा reverse bias में क्या होता होगा मैं जो carry earn वह opposite carrier दूंगा carry earn जो दूगा क्या दूँगा opposite carrier दूगा s přad lawsuit करी को कर नहीं ये forward bias है supply दें अभी supply देंगे लेकिन मैं इस figure में change कर रहा हूँ आपको नया figure बनाना पड़े पहला figure अगर बना लिए आप तो पहला figure बना क्या आपको क्योंकि आप मैं negative जो मैं बोलूँगा कि reverse bias क्या होता तो पता आपकी पस ऐसा connect करूँगा यार देखो minus or plus है इसा meaning of bias team यह यह क्या supply करूँगा यहां से यहां से क्या supply करूँगा अरे बोलो न यार electrons apply करूँगा अगर आप पी में electrons apply करोगा तो न कुछ होने वाला है हूग यह पी में उलक्तों अप्लाई पर होल से यहां से क्या supply करूंお願いします अब होगा क्या ऐसा अगर आप करते हो ऐसा करते हो तो फिर अगेन आईडियल डिसकेशन क्या कि यह जो इलेक्ट्रॉन से हम मानते हैं कि घूम फिर के इसके पास जो मिलेगा उसको रिकंबाइन कर रहा है उसको ज़्यादा काउन नहीं कर रहे हम बोल रहे कि यह इसको भी रिकंबाइन कर रह इस एक क्या हो गई और इस वाइन क्योंकि पहले 14 थे 20 लेफनाल 7 दोट इंड वाइन हो गई इसका मतलब है कि इस बार तो सर डिप्लीशन विट बढ़ गई हाँ डिप्लीशन विट बढ़ गई तो सर क्या होता है इफेक्ट आप रिवर्स बायस होता है कि नंबर ओप इंन्मोबाइल आयंस इन fabrics . इं डबलू इंक्रीज सब्दसर डिप्लीशन विट में नंबर आप इंमोबाइब लाएनस बढ़ते सर टुसर डिप्लीशन विट तो बढढ़ गई नहां और depletion width बढ़ गई तो junction का potential तो बढ़ जाएगा intensity बढ़ जाएगी ये देखो इतने सारे के कारण junction का potential एक्जिस्स कर रहे ये दो चीजे पता होना चीए एक electrical instrument को power times में entry मार रहे आप the meaning of forward bias meaning of reverse bias आपको पता होना चीए depletion width कब बढ़ती है आपको पता होना चीए depletion width कब कम होती है तो तीन figure ते पहले figure में कोई बाइसिंग नहीं थी जो हटा दिया हम second figure में forward bias है effect भी लिखे forward bias के third figure में reverse bias हो और effect of reverse bias तो कितनी ideal बाते करते हैं देख रहे हैं हम लोग तीरे वहाँ पोच गे depletion width में बागी छोड़ चार के बोले वही पे बस immobile alliance के rate होगा तो पुरा discussion नहीं ऐसा होता है अब जानते ही अब जानते ही अब जानते ही तो इन जन्वेल किसी को पता होना चाहिए कि एफेक्ट आफ फावर्ड बाइस क्या है एफेक्ट आफ रिवर्स बाइस क्या है तीनी पॉइंट्स है इम्मोबाल आइन्स का बढ़ना डिपलीशन विट का बढ़ना और जंक्सन पोटेंशियल का स्ट्रॉंग होना क्योंकि उसी से मिल के बनाया अगर आप इम्मोबाल आइन्स इम्मोबाल बोलने का मतलब वो मुव नहीं करते यार वो क्यों मुव करेंगे वो थूड़ी कोई केरियर से इस नोट मोबाल केरियर नहीं आपको पता है ये इम्मोबाल और मोबाल थायम लोजिक अभ यूज्च की क्व रहा है अगर कोई मैंसे कंटोल सिस्टम पर आया तो मैं रूट लोकस में बात करता हूँ रूट लोकस में बात करता हूँ कि OLTP के जो पोल्स और जिरोस होते है वो fix होते हैं वो immobile होते हैं और close loop system के जो पोल्स होते हैं वो vary होते हैं इसी को root locust बोला जाता है root locust में root का मतलब होता है पोल्स और locust का मतलब होता है path तो जो पोल्स का path होता है किस का CLTF का किस के लिए OLTF के पोल्स और zeros तो जो immobile जो रूट्स होते है OITF के उसके कारण जो मुवमेंट होता है जो मुबाइल साब के पास रूट्स होते है तो आप अगर मैसे अगर रूट्लोकस पढ़ोगे तो आपको तो प्रोवाइट क्या हूँ तो रूट्लोकस का जो पहला लेक्शर लेता हूँ ठीक है ठीक है बना लिए आप लोग तो ठीक है फिर बोर्ट चेज़ नहीं कर तो यही पी रहता हूँ यह का आपके पास एक्वेशन होता है N A W P इक्वल टू N D W N इसको जंशन का सबसे इंपोर्टन एक्वेशन बोला जाता हूँ इसको बोला जाता है Charge of Neutrality Equation इस equation को बोला जाता है Charge of Neutrality Equation Charge of Neutrality Equation एक EDC का आपके पास किसी जंशन के एक रोस कर सबसे इंपोर्टन एक्वेशन होता है इसको बोला जाता है Charge of Neutrality Equation N A W P E-Qual to N D W Charge of Neutrality Equation लिखना आपको जुम्हें लिखाई है अगर वो बन चुका है तो चार्ज आप नेट्रिलिटी एक्वेशन परनाप तर मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्वेशन एक्रॉस दे जंक्शन क्यासे देखना इसमें बताब डबलू पी क्या है डबलू पी क्या है डबलू पी लिखना है डिप्लीशन विट इन पी साइट और डबलू अन लिखना है डिप्लीशन विट इन एन साइट इसमें डबलू पी क्या है पता है पी का डिप्लीशन विट डिप्लीशन विट इन पी साइट डबलू पी और डबलू अन क्या है depletion within N-side भाइक दोनों को मिला दोगे तो total depletion width हो जाएगा जो हमको दिख रहे है इसको बोलते है charge of neutrality equation आप से को नहीं पूछेगा कि charge of neutrality equations क्या होते हैं, बट ठीक है आप में से पूछेगा तो आपके पास बहुत good idea होना चाहिए तो charge of neutrality equation लिखाई तो most powerful famous equations charge of neutrality equations N-A WP equal to N-D-W फिर चाहर टम है इसके अंदर चाहर टम WP क्या लिखने वाले वाख लेकर आप में से अगर पढ़े हो तो किसी भी चीज़ की में स्टोरी चालो करता हो और कभी असा नहीं होता है कि स्टोरी जो है वो चल रही थी और किसी जगे खताम हो गई और आपको पता ही चला कि स्टोरी कई खताम हो गई और फिर हमारा दूसरा टॉपिक हो गए ऐसा जिंदगी में मैं कोई टॉपिक डील ही नहीं करता हूँ कोई भी टॉपिक आस्ते का आप में से पढ़े होंगे उसकी स्टोरी चल रही हो और वो जब एंड होता है तो सबसे इंटरस्टिंग एंड होता है ये बात तो पता ही है न अरे ये बात पता है नहीं पता है हाँ अभी एंड हुआ अभी एंड हुआ नहीं हुआ सुनना है ध्यान से और नोट करना है ये तो last 30 minutes पर जो सुन रहे तो उसका importance भी नहीं बत्रेगा मैं लिखा charge of neutrality equation मैं बोला WP लिखो कि depletion width in T side और WN लिखो depletion width in N side खायड आपको लिखना है कि N है क्या होता है ये लिखना है doping concentration in P side doping concentration in P side और एक force है आपके पास ND इसको लिखना है doping concentration in N side doping concentration in P side ये एने है चार्च चीज़े है पहला लिखे depletion width in P side WP ठीक है WN लिखे depletion width in N side NA लिखे doping concentration in P side और ND लिखे doping concentration in N side देखने से बढ़ा simple है लेकिन आजकल तो ADC1 को बहुत advancement आता है electronics वाले जो instruments है तो आज से 10 साल पहले अगर मैं 90 ते लेके लगबग 2010 की बात करो तो उनको कम से कम 6-7 बार इस equation से कुछ ना आया है ये जो equation आपके सामने gate में उन लोगों आप तो बहुत advancement उनके ADC में पूछना चालू कर देए ठीक है अब हम क्यों बात करना है देखते हैं तो चार्ट हम लोग जी आपके पस W क्या है यहाँ पर टिपली सामविट P मतलब P side और N मतलब N side N कहा है doping concentration A मतलब except तब वो P में होता है और D मतलब donor वो N में होता है अब देखेगा धियान से इसमें 3 cases बनते हैं इसके साल तबाण N करेंगे इसमें 3 cases बनते हैं क्या 3 cases हो सकते है देखेगा धियान से Case 1 अगर doping concentration दूनों side अगर same है इसका मतलब यह हुआ कि sir अगर N equal to N D है धियान देखना Case Case 1 N equal to क्या लिखा अगर N equal to N D है तो बताओ source equation का मतलब क्या बचा WP equal to WP equal to WN इसका मतलब बता है दोनों side का depletion width same होगा दोन side का depletion width same होगा इधर 12 है तो अधर भी 12 होगे इधर 6 है तो इधर 6 होगे इसका मतलब है कि अगर मैं एक PN जंसन form कर रहा हूँ तो depletion width जो होगी same होगी मतलब सर acceptor ions अगर आपके पास इधर 5 बनाया भी ठीक है यह 5 है और यह 5 10 हो गए तो इधर भी 10 बना दो सर बराबर हुआ न WP और WN WP और WN बराबर हुआ यस सर देहना द्यान से अब इसका मतलब यह हुआ कि यह यह सर W P है और यह जो है वो WN है यह यह पूरे का पूरे W है depletion width और दोनों बराबर है दोनों साइट 10-10 है यह P और यह N क्योंकि doping concentration सेम था doping concentration सेम था तो depletion width का दोनों साइट बराबर है पूरे depletion width है यह P का और N का बराबर होगा WP equal to WN अब अगर मैं बोलों कि सर case 2 है और अगर मैं बोल दू क्यार N A very very high compared to N D है मतलब P side का doping concentration जादा है देखना ध्यान से भी किसका doping concentration जादा है P side का N A जो होता है वो P side का है N D N side का है तो N A अगर N D से जादा है तो क्या होगा पता है अब देखो equation में देखो WP का value क्या होगा WP का value कितना होगा N D WN upon कितना N A तेकि मैं को यह बता हो यार कि अगर N A N D से जादा है तो WP की value WN से जादा होगी कम होगी N A जादा है तो N D by N A क्या होगा Small इससे multiply होगा तो WP की value क्या होगी WP की value क्या होगी WN इसका मतलब पता है एक interesting चीज जहाँ से fact निकालते हैं कि अगर doping concentration P का जादा है तो उसका depletion width कम होता है देखो N A जादा है N A क्या है जादा है तो WP की value क्या होगी कम तो यहां से यह निकलता है कि doping जो होता है आपके पास inversely proportional to depletion width होता है मतलब जहां का doping आप जादा करोगे वहां का depletion width कम होगा भी यह इसका मतलब P का doping जादा है तो depletion width P का छोटा होगा इसका figure कैसे बना सकता हूँ है अब बराबर में है depletion width P कम बना रहा है इसका मतलब पता आपके पस कैसे बनाने वाला हो पर P में सब इतना ही बनाओ न सदाप यह लो 5 बनाते, 4, 5 और यह आपके पास WN जादा बना रहा है यह WN जादा है, देखो दो layer बना है WN की WN की दो layer बना है यह total कितना है, उसका total depletion width थे यह W है लेकिन ध्यान से देखा जाए कि WP क्या है तो WP यह छोटा वाला है और WN जो है वह बड़ा वाला है तो अगर doping concentration P का अगर जादा है तो इसका depletion width कम होगा इसका मतलब है कि depletion width उस side जादा होता है जो lightly doped होते है जो lightly doped होते है, इसलिए जब transistor की बात करते है तो base का doping level कम होता है तो depletion width 20 का जादा होता है, लिखना नहीं है यह आपके पास हुआ P और यह आपके पास N अब यह देखना है कि सर यह सब को लेके जाओगे कहां तक इंटरसिंग बात यह हुए कि इसको लेके जाएंगे कहां तक अब यह हुआ Case 2 Case 3 इस figure को अगर मैं को बोलना है तो देखो इस वाले figure को मैं बोलना हूँ देखो PN यह PN डायोड बोलो, हाँ PN डायोड ही तो लिख सकते है, यह PN डायोड इस वाले figure को लिखना है तो पता आपके पस क्या हुआ doping concentration किसका जादा है पता है क्या लिख सकते हैं पता है क्या लिखा हुआ है यहाँ पर प्लस के अंडिकेट करता है PN में प्लस के अंडिकेट करता है highly doped P side compare to N side P plus N का मतलब क्या होता बता आपको highly doped P side compare to N side P और N में जादा doped P का है P में प्लस लिखा है पर वहां तो कुछ नहीं लिखा दोनों में अरे दोनों बराबर इस लिखा तो case 3 बना N D अगर N A से जादा है तो तो अगर N D N A से जादा है तो फिर तो W N की value small होगी W P से बिलकुल सही है तो depletion जो width होगा जो depletion width होगा इसका W P का जादा होगा यह लोग दो layer बना देता हूँ यह दो layer बना दी है यह यह बन गया आपके पस यह देखो धियान से यह W है इसमेदा है W यह अब W N आपके पस कम दिख रहा है यह W N small दिख रहा है इसको लिखे कैसा इसको अपन ऐसा लिख सकते कि N D जादा है तो P N plus लिख दो हाँ यह लिख दो आपके लिए जो important चीज है कि doping inversely proportional to depletion width मतब जो penetration होता है depletion width का वो lightly doped साइट ज्यादा होता है जितना lightly doped होगा उस side penetration ज्यादा होगा depletion width का जितना highly doped होगा उस side depletion width का penetration सबसे कम होगा अब सबसे interesting बाट क्या पता है power electronics पढ़ते समय इन पूरी बातों को assume कर लिया जाता है according to teacher according to books बच में को पता है कि यह सब नहीं पता फिर आप बहुत सार एजमसें के साथ power times पढ़ना चालू करते है वो dare और assumption और result जैसा अपना नहीं कर रहे हैं इसको अटाता है बस जो p-n junction से आपके पास उसमें दो layer एक p और एक n जिसको आप डायोड बोलते है two terminal एक anode एक cathode है डायोड तो हम जानते हैं डायोड के बाद में unlock circuit में आपको transistor भी पढ़ा है transistor में three layers है आसको p-n-p या n-p-n इसमें कितने junctions है एक junction तो एक ही है वो बीच में जो dotted line एक junction से आपके पास दो दोनों को separate कर रहे है जब SCR की जब बात होगी SCR की बात पता आपके पास यह क्या होता है यह p-n-p-n layer होता है जो में 1956 में इसका invention हुआ bell telephone laboratory में SCR का और 1958 से मैं बोला commercial thyristor मिलना चालू किया और वहां से एरा स्टार्ट होता है power electronics का इस दुनिया में हमारे इंदुस्तान में तो अभी तक भी नहीं हो रहे है हम तो उस generation के लोग के जो की अपना खुद का जो charger है उसका input और output तक नहीं पता है लेकिन कोटा फेक्ट्री में केमिस्ट्री में एक्सेप्शनल जो बुला गया थो वह पता है कि यह सच है ना तो हम अपने अराउंड में बहुत सारी चीजों को इगनोर करते हैं जिसके लिए महनत की नहीं है ऐसा नहीं कि कुछ महनत की नहीं है और पता है कुछ लोग न इन चीजों में केरकुल होते हैं उन्हीं को दुनिया स्मार्ट बोलना लग जाती बस कुछ नहीं है जैसे कुछ बुए स्पेशल लोग नहीं होता है इस पेशल कैसे होंगे सब वैसे ही है कुछ week हुआ hop की कुछ कोड़ों में कुछ केशस होते हैं लें हमी लोग के बीच मेंस आटेंटिव होते हैं अपने आरां कि चीजों के लिए इंटेलिजेंट नहीं अटेंटिव और अपने आप ही उनको सब लोग इंटेलिजेंट इसलिए बोलते क्योंकि बाकी बिभारी होते हो अब हर चीज तो कोई बतायागा नहीं कि आपको करना क्या है तो कुछ चीज़े जो नहीं बताई जाती हो जो आप करते हो उसी को अटेंटिवनेस बोलते है तो समझा रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ इसलिए इन जनरलेक इंजिनियर को किसी रास्ते से गुजरते समय को भी जो भी टाइम आप स्पेंड करते हो इतना टेंटी होना चीजिए उसको बहुत सारी चीज़े पता होना चीजिए बहुत सारी चीजों का और आप तो इलेक्टिकल इस्टुमेंट्स हो तो आपको तो इंजनरली इंट्रेस्ट होना चीजिए चीजों के साथ हर तरफ प्रगा चीजे हैं मैं बढ़ा था कि तो को SCR जो होता आपके पास यह PN PN structure होता है पताब 4 layer structure होता है जो 1956 में invention होता मैक्सम सब invention बैल लेविट्री भाही पर हुए सकता तो जो माने में किसी काम भी नहीं था तो बताब कि पास का structure पास के साथ end करेंगे इसके structure में क्या बताब कि पास यह इसके structure में यह P plus है यह N minus है यह P और यह N plus है यह anode है यह cathode है यह आपके पास gate terminal है इसको बोलते है प्लस को बोलते है highly doped है क्योंकि यह पता है आपको और जो minus है इसको बोलते है lightly doped है और जिसमें प्लस पर माइनस नहीं इसको बोल दे रहे हैं moderate doping moderate doped और last while again जो है वो highly doped जो highly doped आपके पास P plus जो लिखा है आपके पास ये लगबग 10 raise पाँ 19th atoms per centimeter cubic इसका doping level होता है आपके पास ये value आपके पास एने की ये जो likely doped raise की value 10 raise पाँ 14th per centimeter cubic होता है आपके पास ये value आपके पास ND की जो moderate doping है ये value होता है 10 raise पाँ 17th per centimeter cubic ये आपके पास होता है ने की value जो की moderate doping है और N plus की जो value आपके पास अगेर highly doped है 10 raise पा 19 atoms per centimeter cubic जो N plus है ये ND की value है आपके पास the plus represent the highly doped और minus represent the lightly doped तदा आपके पास एक PN जंक्सन डावर में एक जंक्सन होता है इसके बीच में एक जंक्सन, इसके बीच में एक जंक्सन SCR को बोला जाता है आपके पास की 4 लेयर है क्या-क्या P प्लस N माइनस P और N प्लस है 4 लेयर से इसको बला जाता है आपके पास की थ्री जंक्शन्स है J1, J2 और J3 इसको बला जाता है आपके पास की थ्री टर्मिनल है एनोड, कैथोड और केट टर्मिनल इसलिए कंट्रोलिंग टर्मिनल है जो डाइवड के पास नहीं होते है जिसलिए 1956 में इसके इंवेंशन हो उसके बाद मैं बोला कि era start होता है पावल टानिक्स का क्योंकि कंट्रोलिंग मेकनिजम जब आया तो फिर पावल टानिक्स पावर्फुल हो गया अनकंट्रोल जब तक आपके पाद डिवाइसेस थे उतना आपके पास पास एवलेबिलिटी नहीं थी, एडवांसमेंट नहीं था तो जब एलेक्टिक मोटर नाइंटी फिप्टी एट में जब निकाला उसके बाद पूरा चेज ये चेंज हो गई तो हमारे जो स्के बाद जो इन्वेंशन साब इस्टार्ट जो हुआ ये फोर लेयर आपके पास है, वह थी जंगसान और थी टामिनाल है तो मैंको बात इतनी करना था कि इस SCR में P प्लस में प्लस क्या मतलब होता है और N माइनस क्या मतलब होता है इसलिए स्टोरी चालू किया हमें सेमे कंड़क्टर की इस जगा की जो एक मिनट की बात तीस एक मिनट के लिए मैं एक घंटे से बोल रहा हूँ ऐसा करता हूँ मैं हमेसा और यही मैं को पसंद है क्योंकि मैं इलेक्टिकल का टीचर नहीं हूँ तो यह वह आपके पास एक बेसिक इंट्रेक्शन कुछ हम बहुत ऐसा इस्पेसल नहीं पुड़ें जस्ट बेसिक इंट्रेक्शन की हमको पता रहे कि हम क्या चाहते है अब कल में लॉसे बेसिक सारह की बारे में बात करूँगा स्विचिंग न बात करूँगा ठीक है आपके लिए डीपी डीजाइन जो कर रहा हूँ वह यह कंड़ें अी आपको कुछ भी नहीं करना का वक भी कुछ है उसको प्रूब करना एक कुछ इंटो मैं लेकरना नेटवर्क से भी पहले, ठीक है, इतना अगर confidence से बोल रहा हूं तो बोल रहा हूं, तो अपनी जो पावल टैंस की जो बुकलेट है, उसको एकनोर करते हैं, जो मैं दूँगा, वही करना है, जितना मैं बोल रहा हूं, उतना करना है, बहुत ज्यादा चीजे में discuss कर लूँग आप लोग से, आप एक भी class मिस नहीं करेंगे, घर में आप, यहाँ पर अगर आप हो, तो आप classes में रहेंगे, अगर आप YouTube में पढ़ो के तो content तो वही रहेगा, लेकिन जो feel factor है, जो feeling है, जो मैं देखता हूं, I content करता हूं, उसका बहुत value है, उसका बहुत value है, अलग बात है कि आप कितना उस चीज को understand करते हो, यह अलग बात है, जितना comfort जोन होगा, उतना result minimum आएगा, एक classroom में बैट के और बिस्तर के अंदर, लेट के पढ़ने में जमिन और आत्मान का difference है, यकिन वानी इस बात का, जितना hard work होगा, उतनी चीज़े होगे, यह तो भगवान राम का जो सिक्षा था, वो जंगर जाके नहीं होता, वो बुला लेते, नहीं बुला लेते, तो को समझा रहा है, मैं क्या बोल रहा हूँ, हाँ, तो आप class, proper class में आ रहे हो, तो proper notes बनाएंगे, और मेरा promise है कि अगर आप एक भी class miss नहीं किये, और एक भी class अगर disconnected नहीं ही, तो आपका जो feel factor होगा, वो बहुत ही मज़दार होगा, आपको लगेगा कि कोई subject आप पढ़े हो, I will try में बोल चुका हूँ, हम अपने जिंदिगी का सबसे best किसी subject को जो deal करने जा रहा हूँ, क्योंकि प्रेजेंट का subject है, वो ये रहेगा, ठीक है, चल, I hope आप enjoy कि होंगे all times के बारे में बात करूँ, feel factor के बारे में थोड़ी सी बात कर दूँ, कि क्या हम चाहते करके, ठीक है, तो कल evening 5.30 मिलेंगे बग, मिलें कल 5.30, ठीक है, और आप इस subject को जो मैं बोलूँगा, तभी करे, इसका मतलब है, घर जाने के बाद इसको अभी आपको पढ़ने की जर करना है, अपन इसको इस तरीके से में ट्राइ करूँगा, कि इसको minimum effort आपका लगे, मेरे पढ़ाने के बाद कि आपको बहुत revision की जरुवत ना पढ़े, आप बागी subject में अपना effort दे, इस subject को मेरे भरों से थोड़ा सा छोड़ दे, ठीक है, घर में जाके इसको ना पढ़े जब तक मैं ना बोलो, ठीक, चेह लोग, तो आपकी life classes वाले भी enjoy की होंगे, इतने दिन बाद में मिला, life classes वाले में को, miss कर रहे थे आप लोग, और youtube वाले भी थोड़ा भूत miss कर रहे होंगे, या फिर controversy enjoy कर रहे थे, ठीक है, तो चलो फिर कल्मी लेंगे एपन,